आप सोचिए हम लोग को कितना टॉर्चर किया जा रहा है एक एफिलिएशन के लिए, जबकि मैं सिर्फ हॉकी के लिए काम कर रही हूँ।
हम्म। प्लीज इस आवाज को जितना ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचा सके आप, और बिहार में जो पावर्स में बैठे हैं लोग और जो इस इस टाइप के डिसीजंस में कुछ भी हेल्प कर सकते हैं, तो वहां तक अगर हम कोशिश करके पहुंचा सके तो प्लीज हम अपने एंड से तो जो कर सकते हैं वो करेंगे। So hello and welcome back to Sports Circle. आज हमारे साथ हैं दो ऐसे हॉकी प्लेयर्स जिन्होंने खुद तो हॉकी खेली ही है, काफी अच्छे तरीके से रिप्रेजेंट किया है अपनी टीम्स को, स्टेट को, देश को, पर वो आज की डेट में जिस तरह से स्टेट में हॉकी को ज्यादा बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं वो भी एक बहुत इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट है उनकी लाइफ का। Arunima ji, Ajitesh ji, welcome to Sports Circle.
Thank you so much <laughs>
Thank you very much.
Thank you, आपने टाइम निकाला हम लोगों से बात करने के लिए। And I am I am pretty sure,
Pleasure is all mine.
and thanks to you, आपने टाइम दिया। <laughs>
नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है। तो मैं इमीडिएटली मेरे ख्याल से शुरू में ही ले चलता हूँ आपको कि ये हॉकी का सफर शुरू कहाँ से हुआ।
uh,
I think इसके लिए मैं स्टार्ट करती हूँ।
या ज़्यादा बेटर रहेगा।
Please please.
मैं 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 बिहार से हूँ और पटना में मैं हम हम लोग रहते हैं। और हम वहाँ पे जिस स्कूल में मैं पढ़ती थी, शास्त्रीय गर्ल्स हाई स्कूल, वो वहाँ पे हॉकी होता था। और हम मेरे वहाँ पे जो कोच थे हॉकी के, योगेश कुमार, वो बहुत ही यंग एज में अपने वहाँ पर हॉकी शुरू कर दिए थे। तो ऑब्वियसली चूंकि स्कूल में हो रहा था और एक ऐसा फाइन डे आया and he asked me कि तुमको खेलना है, बोले यस सर मुझे खेलना है, और that's how we started. और जब मैं स्टार्ट की तो ये बहुत छोटा था Ajitesh, तो ये मेरे साथ सुबह ग्राउंड जाता था।
Okay okay
तो इसको I mean accidentally हुआ इसका हर चीज स्टार्ट, because हमारे मेरे पापा क्रिकेट के प्लेयर थे, तो वो चाहते थे क्रिकेट खेले, बट ऑब्वियसली चूंकि मैं हॉकी खेलना शुरू की और ये मेरे साथ आना जाना ग्राउंड शुरू किया, तो that's how he started.
okay. तो ऐसे में अगेन स्पेशली हमने पिछला इंडिया का हिस्ट्री जो देखा है पच्चीस तीस साल का, क्रिकेट हमेशा से एक ज्यादा लुक्रेटिव स्पोर्ट्स करियर ऑप्शन रहा है। तो अजितेश जी, ऐसे में क्रिकेट का ऑलरेडी घर से एंकरेजमेंट था, तो हॉकी क्यों चुना क्रिकेट के ऊपर?
हाँ, ऐसे भी बोलते हैं ना, ये भी किस्सा है। ठीक है, मैं आज भी ऐसा नहीं है कि मैं किसी दूसरे गेम को डिसरिस्पेक्ट करता हूँ या कुछ खराब है, मैं आज भी क्रिकेट को बहुत पसंद करता हूँ, कुछ मैचेस देखता हूँ मैं, बट हाँ पूरा मैच नहीं देख पाता टाइम की वजह से, बट हाँ कुछ कुछ जैसे स्टार्टिंग में अगर देखने का टाइम मिला तो, और लास्ट में ये थोड़ा सा मजा आता है देखने में, चाहे वो ट्वेंटी ट्वेंटी या कुछ भी।
जी जी जी
मेरे फादर तो क्रिकेट प्लेयर थे ही, और मेरे मेरे मामा भी बिहार में ही रणजी प्लेयर है वो, तो वैसा भी था एक कल्चर।
ओके
और आपको पता ही है हॉकी उस टाइम ऐसा कुछ था नहीं बिहार में, उस साल जब हम लोग जब शुरू किए थे वैसा कुछ इतना करेज नहीं मिलता था वहाँ पर।
जी।
कि हाँ आप खेलो या कुछ भी करो, क्रिकेट क्रिकेट क्रिकेट, और स्कूल में भी क्रिकेट, स्कूल से बाहर निकलो मोहल्ले में भी क्रिकेट, घर के पीछे क्रिकेट, हर जगह। तो ये हॉकी एक नहीं, हाँ ये हॉकी बिल्कुल नई चीज़ थी।
वो अभी तक है। हाँ।
तो क्या होता था ना कि एक क्यूरियोसिटी होती है अंदर में कि यार ये कोई नई चीज़ है, चलो ट्राई किया जाए। तो ऐसा नहीं है कि जब ये एक सिस्टर खेलती थी तो मैं जब फर्स्ट टाइम हॉकी में गया, जो योगेश सर का नाम ली, योगेश कुमार जो है, तो उन्होंने ही मेरे को फर्स्ट अप्रोच करके बुलाया कि आओ देखो एक बार ट्राई करो आकर के। उन्होंने क्या देखा मुझे मालूम नहीं है, बट गया मैं फर्स्ट टाइम, देखा इतनी सारी लड़कियां, थोड़े दिन देखा, भाग लिया वहां से मैं। <laughs> आप समझ सकते हो फिर क्या अंदर से फीलिंग आती है उस टाइम, जब सौ लड़कियां बीच में और मैं एक लड़का, तो प्रॉब्लम तो आएगी। ठीक है, छोटा था मैं।
हाँ जी।
उसके बाद छोड़ा, फिर क्रिकेट खेला, फिर वापस गया मैं कि नहीं शायद खेलना चाहिए।
Okay.
तब तक मैं एक एक के एक साल में ही एक बॉयज की टीम बन गई थी। तो उसमें एक कोच थे अखिल हयात खान, उनको कुट्टू के नाम से बहुत फेमस है वो बिहार में अब, बट वो हॉकी से बहुत दूर जा चुके हैं।
Okay.
उनके रहते हुए हम काफी लड़के लोग बने वहां पर।
Okay.
तो फिर जब वो आए थे तो उसके बाद लड़कों की टीम बनी और हम फिर खेले भी वहां पर। तो मैं मतलब कि मैं लगता है तीन बार मैं हॉकी खेला, छोड़ा, फिर खेला और फिर छोड़ा, ऐसा हुआ है मेरे साथ। तो फिर जब वो बॉयज़ की टीम बनी, फिर मैं वहाँ खेला थोड़े टाइम, और थोड़े टाइम खेलने के वजह से लगता है कि मैं थोड़े ही टाइम खेला और मेरा एयर इंडिया नेशनल, अपना एयर इंडिया एकेडमी है, वो एशिया की नंबर वन एकेडमी मानी जाती थी उस वक्त, दिल्ली, न्यू दिल्ली में।
Okay. जी।
तो वहाँ पे मेरा सिलेक्शन हो गया था। तो वहाँ से मेरी जर्नी शुरू हुई है फिर, क्योंकि वहाँ पे मेरे से पहले कभी कोई बिहार का प्लेयर वहाँ सिलेक्ट हुआ नहीं था, ना मेरे बाद कभी हुआ कभी।
हाँ जी। जी।
तो मैं लकी भी मानता हूँ अपने आप को, मेरा वहाँ सिलेक्शन हुआ था। जब मैं गया था तो वहाँ पर इंडिया प्लेयर लोग भी ट्रायल देने आते हैं उस एकेडमी के लिए। तो मैं जब गया था तो आराम से आठ सौ नौ सौ प्लेयर आए थे ट्रायल देने के लिए।
बाप रे।
तो उसमें से हमारे पास सिर्फ टोटल आठ वैकेंसी थी वहाँ पर, उसमें मेरा सिलेक्शन हुआ था। तो I am the luckiest person, मैं मैं आपको मानता हूँ कि मैं बहुत लकी था।
नहीं, आप टॉप वन परसेंट में थे सर उस पूरे बैच के, लकी नहीं कहते इसे।
ये ये यही बात मैं यही बात मैं बोलना चाहती हूँ। ये हमेशा यही बोलता है कि मैं लकी था, और मैं इस बात को बिल्कुल नहीं मानती। मैं जानती हूँ कि ये कितना हार्ड वर्किंग था। वो छोटा था, वो ये सब बात समझने के लिए उसका वो उम्र नहीं था जब वो हॉकी खेलना शुरू किया था, वो बहुत छोटा था।
एग्जैक्टली।
इनफैक्ट मैं मेरा भी ये समझने में उम्र हमारा नहीं था कि हम ये समझ पाए कि ये कितना फेमस गेम है या नहीं है या क्या है।
जी।
वो जस्ट एक्सीडेंट मैंने सर एक्सीडेंटली हमारे लाइफ में हॉकी इंट्रोड्यूस हुआ और हम लोग उसमें उस पाथ पे चलना शुरू कर दिए।
जी।
But definitely luck is one factor, but I know ये जिस उस उस समय ये इसका जो फिजिक था, इसका जो स्ट्रेंथ था, इसका जो स्टेमिना था, इसका जो डेडिकेशन था स्पोर्ट्स के प्रति, it's not about hockey, sports के प्रति इसको खेलना अच्छा लगता था।
ji.
तो हम मुझे ऐसा लगता है कि एक प्लेयर बनने के लिए skill is a secondary thing, interest is a primary thing. आपका बॉडी, आपका फिजिक, आपका फिजिक, आपका टेम्परामेंट, वो प्राइमरी चीज होता है।
फॉर श्योर।
स्किल तो आपको कोचेस सिखाने ही के लिए बैठे हैं, इसीलिए है।
बिल्कुल।
तो ये डेफिनेटली इसका हार्ड वर्क था कि वो वन परसेंट में था वहां पे, वन परसेंट भी नहीं आएगा, पॉइंट वन परसेंट।
एग्जैक्टली वही ना तो। हाँ, वो तो एक साल के आठ सौ नौ सौ थे ना, उसके बाद तो कई सारे आए, उससे पहले कई
<laughs> हाँ हाँ हाँ।
हाँ जी, वहाँ पे वैसी उससे ज्यादा वैकेंसी नहीं आती कभी भी।
सारे आए।
अगर जैसे जैसे बाहर निकलते हैं प्लेयर्स, वहाँ पे ज्यादा एक साल तक ही देखते हैं, एक साल में अगर परफॉर्मेंस नहीं है तो आपको निकाल दिया जाता है वहाँ से।
वही
वहाँ ये भी सिस्टम है।
<laughs> वही इस, इस
बट अगर वहाँ पर वहाँ बोलते हैं एयर इंडिया अकेडमी बोला जाता था, अभी तो बंद हो चुकी है वो अकेडमी ड्यू टू कॉमनवेल्थ हुआ था तो उसमें थोड़ा सा सिचुएशन खराब हुआ था।
जी।
तो उसमें बोला जाता था कि अगर आपने एयर इंडिया में कदम रख दिया तो आपका इंडिया कलर कभी कहीं नहीं गया है। बट अंदर जाने के बाद पता चला कि आपने कदम तो रख दिया है, लेकिन अगर आप छह महीने के तक कुछ नहीं किए तो आपको आठवें नौवें महीने और बारहवें महीने में आपको निकाल दिया जाएगा।
हाँ
<laughs> वो अंदर जाने के बाद पता चला था।
वही एक वही वो कहते हैं ना कि एक जगह में सिलेक्शन होना ठीक है, बहुत डिफिकल्ट है नो डाउट, बस उस चीज को सर्वाइव करना और उसके बाद फिर आगे बढ़ते रहना, वो भी एक अपने आप में।
जी जी, क्योंकि ऑलरेडी आपके उस एकेडमी में ऑलरेडी इंडिया के टॉप प्लेयर्स एकेडमी में रह चुके हैं और वो इंडिया में रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और वो वापस आते एकेडमी में रहते थे वो लोग।
एग्जैक्टली।
इंडिया कैंप भी वहीं लगता था, सारे स्टार्स लोग जितने थे वहीं रहते थे सब लोग।
हम्म, जी। हाँ। जी।
अब ऐसा नहीं है कि आजकल के जो बच्चे बोलते हैं अरे दो घंटे मेहनत कर लिए बहुत है। <laughs> वहाँ ऐसा नहीं होता था।
<laughs>
वहाँ सुबह पांच बजे क्लॉक शुरू होता था, पांच से नौ, ग्यारह से दो, फिर चार से कब तक कोई नहीं जानता।
हाँ।
और रात को रात को बारह बारह बजे, एक एक दो दो बजे भी लड़के प्रैक्टिस करते थे, तभी बोलते थे कि इंडिया कलर लेते थे।
बाप रे।
और मैं खुद किया हुआ हूँ, मैं दिन में चार बार प्रैक्टिस होती थी हमारी।
हाँ वही वही मैं कह रहा हूँ।
वो दो तो कोच कराते थे दो बार, और दो बार हम खुद से करते थे, क्योंकि वहाँ इतना टफ कंपटीशन था।
अच्छा।
क्योंकि जब मैं भी एक बार दिल्ली गया था तो हम एयर इंडिया टीम को देखने जाते थे कि अरे प्लेयर कैसे है वहाँ के।
जी।
तब जब मैं उसमें आया तो मेरे को भी फीलिंग आई कि हम जब कहीं जा रहे हैं तो लोग देखने आते थे कि एयर इंडिया वाले लड़के हैं ये लोग। एयर इंडिया का मतलब है कि इंडिया कलर है।
हाँ।
जब मैं जूनियर वर्ल्ड कप खेला था टू थाउजेंड फाइव में, तो हम अठारह में से ग्यारह प्लेयर सिर्फ एयर इंडिया अकेडमी के थे।
<laughs>
तो ये सब सिचुएशन उस अकेडमी का ऐसा था। वहाँ पे कोच थे ए के बंसल सर, उनका काफी नाम है, द्रोणाचार्य अवार्डी कोच है।
जी।
तो उन्होंने मुझे काफी सपोर्ट, क्योंकि मैं बिहार का अकेला था, पहले कभी कोई गया नहीं और कुछ वैसा नहीं था, तो उन्होंने भी काफी मेरे को सपोर्ट किया। मैं फर्स्ट ईयर सिर्फ वहाँ पे रहा एकेडमी में, सेकेंड ईयर में मैं इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन करके टीम थी वहाँ से खेला, एयर इंडिया सीनियर टीम भी हुआ करती थी वहाँ से खेला।
हम्म।
और उसके बाद मेरे मेरा नंबर लग गया <clears throat> प्रीमियर हॉकी लीग स्टार्ट हुआ था दो हज़ार पाँच में, फर्स्ट टाइम दो हज़ार चार में, सॉरी फर्स्ट टाइम स्टार्ट हुआ था।
जी। हाँ जी।
तो मैं वहां पे उस लीग के लिए सिलेक्ट हुआ था, क्योंकि क्या होता था कि एक छोटी सी स्टोरी है कि जब फर्स्ट ईयर में एकेडमी में था तो जो परफॉर्मेंस चलता रहता था, मेरे सामने जितने मेरे बैच के लड़के आए थे वो निकल रहे थे कि करके, परफॉर्मेंस नहीं था तो। तो जब मैं फर्स्ट ईयर आया तो मैं घर दो बार आया था, मुझे याद है आज भी। एक बार झूठ बोल कर आया था घर पे पूरे साल में, एक बार झूठ बोल कर
पूरे साल में?
और उस वक्त और उस वक्त इसका ये सिर्फ ईयर एट में, मतलब एट्थ स्टैंडर्ड में पढ़ता था।
आया था।
You can
अरे
तो मैं,
believe.
शाबाश।
मैं मेरे को अभी भी याद है वो कि मैं जब पहली बार गया तो मैं रोता था, क्योंकि हॉस्टल में कभी गया नहीं, छोटा था मैं, हॉस्टल में गया नहीं था।
हाँ।
तो एक कजन की शादी थी, उसमें झूठ बोलकर घर भागा मैं कि एक हफ्ते के लिए थोड़ा सा चेंज मिल जाए। तो एक हफ्ते के लिए उस टाइम भागा, और एक छुट्टियां हो हुआ करती थी पूरे साल में, वो होती थी बीस दिन की छुट्टी, उसमें उसमें एक बार आया था मैं।
हाँ जी।
सेकेंड ईयर मैं सिर्फ एक बार आया घर पे, सेकेंड ईयर एक बार आया वो, क्योंकि वो जो छुट्टियां होती थी पूरे साल में एक बार, उसमें भी बीस दिन की छुट्टी थी, मैं दस दिन में वापस चला गया था हॉस्टल।
हम्म। बाप रे।
और थर्ड ईयर मैं घर गया ही नहीं <laughs> क्योंकि एक प्रेशर बढ़ता था वहां पर, क्योंकि मैं उस टाइम इंडिया के दो साल हो चुके थे और इंडिया में खेल नहीं पाया था, तो प्रेशर बढ़ता जा रहा था और वहां पे धमकी तुरंत मिल जाती थी, अगर आप अभी इतने दिन में नहीं किए कुछ भी तो आपको निकाल दिया जाएगा यहाँ से।
हम्म। हाँ। हाँ हाँ।
तो प्रेशर बहुत रहता था कि अगर कोई एयर इंडिया एकेडमी से निकाला गया है तो उसकी जिंदगी गई, क्योंकि सब यही पूछता था एयर इंडिया से निकाला गया है, वैसे ही उसका डाउन हो जाता है वहां पर। तो ये सब बहुत सारा प्रेशर होता था कि क्योंकि आजकल के बच्चे लोग समझते नहीं, आजकल यंगस्टर्स मोबाइल और आप समझ सकते हैं मार्केट घूमना, शॉपिंग मॉल जाना, ये सब।
जी। <laughs>
उस टाइम ऐसा कुछ नहीं था। मेरे को अभी भी याद है, मैं जब फर्स्ट अपना टेलीफोन मोबाइल खरीदा था उस टाइम मेरे इंडिया का दो टूर हो चुका था, उसके बाद मैंने फर्स्ट मोबाइल लिया था।
वही।
मुझे जरूरत ही नहीं थी, नीड ही नहीं थी। मुझे लगता था मेरे पास टाइम नहीं है, प्रैक्टिस के अलावा मेरे पास टाइम नहीं है, क्योंकि इतना प्रैक्टिस का टाइम ऐसा शेड्यूल बना हुआ है, हमारे पास टाइम है कहाँ।
एग्जैक्टली, हाँ जी।
मैं अपने फ्रेंड था उसका नंबर यूज करता था मैं, घर से फोन आना या किसी और किसी का फोन आता नहीं था। मैं उस टाइम ना चिट्ठियां लिखा करता था घर पे, आज भी मैं घर वाले संभाल के रखे हुए थे, काफी टाइम में मम्मी दिखाई थी मेरे को, दस पेज का एक लेटर लिखा था मैं चिट्ठी।
हाँ। क्या बात। अच्छा।
तो वो भी आपको टू थाउजेंड फोर फाइव की बात बता रहा हूँ, जबकि इतनी इंडिया आगे बढ़ चुकी थी कंट्री, पूरा सब लोग आगे जमाना बढ़ चुका था, तब की बात है ये।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो अब होता है ना, आप इंटरेस्ट की बात होती है, तो ये लाइफ ऐसी ही चलती रही उस टाइम। और क्या है कि ये सब कुछ होना, फिर जूनियर खेला, जूनियर से फिर मैं सीनियर में डेब्यू किया, फिर सीनियर से फिर कंटिन्यू किया। तो ये लाइफ जो है, मैं इतना ही मानता हूँ कि लाइफ इतनी ईजी नहीं है। अगर हम सोचते हैं कि अरे हमारे पीछे पेरेंट्स हैं, सब लोग हैं, तो बहुत ईजिली है, ऐसा नहीं होता।
हाँ।
अगर आप खुद से कुछ करते हैं ना तो उसकी बात ही अलग होती है और मजा कुछ और ही आता है। जो फिर पेरेंट्स जो प्राउड फील करते हैं ना किसी के सामने, तो वो ना हम कभी बोलते हैं ना कि उसको बयां नहीं करते सामने, बट जो फीलिंग है ना वो हम दबा के रखते हैं अंदर कि हमारी वजह से अगर हमारे फैमिली वाले खुश हो रहे हैं तो ये हमारे लिए प्राउड की बात है।
बिल्कुल।
और ये हमेशा मैं सोच के चला और आज भी यही सोचता हूँ मैं। आज मेरे पेरेंट्स नहीं है, फादर मदर नहीं है, तो बट हमारे <laughs> पेरेंट्स तो मेरी अब यही बहन और मेरे बड़े भाई अभिषेक दिल्ली में रहते हैं, तो अब तो मेरे पेरेंट्स यही लोग हैं।
जी
तो अभी भी मैं यही कोशिश करता हूँ कि कुछ तो ऐसा करूँ कि ये लोग प्राउड फील करें, और ये लोग प्राउड फील करें साथ साथ में जिस स्टेट का मैं हूँ, ठीक है ज़्यादा नहीं जा पाता मैं, मेरा जॉब भी है, मेरी टीम भी है, टूर्नामेंट्स भी खेलना पड़ता है, काफ़ी चीज़ें हैं, बट एक बोलते हैं ना फीलिंग हमेशा एक अटैचमेंट रहता है, तो वो हमेशा एक अभी इसलिए मैंने वहाँ पे अभी आपको दीदी बताएंगी सब कुछ कि हमने जो एकेडमी शुरू की अपने फादर के नाम पे, R K Roy hockey academy, R K Roy foundation के अंडर में हमने स्टार्ट की।
ji
तो हम बस यही सोच के स्टार्ट कर दी कि चलो कुछ करते हैं हम किसी हॉकी के लिए, हम कोई फंडिंग नहीं है हमारे पास, कुछ भी नहीं है, हम उस चीज़ के लिए इतना ठीक है परेशान भी नहीं है, हॉकी से कमाए हॉकी को दे रहे तो कोई बुरी बात भी नहीं है।
जी बिल्कुल।
तो ये चीज़ हमने इसलिए स्टार्ट की है कि चलो हम अपनी तरफ से क्या कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, तो इसलिए हमने ये स्टार्ट किया, क्योंकि जर्नी ठीक है, हमने देश के लिए खेला, हमने अपने लाइफ में सब कुछ किया। और अभी जो देखिए हम मैं एक ही हमेशा सबको जो बोलता हूँ ना कि मेरे को जो मिला मेरी मेहनत से मिला, और मुझे जो आगे मिलेगा ना वो भी मेरे मेहनत से ही मिलेगा, मुझे कोई देगा नहीं, मुझे कमाना पड़ेगा उस चीज़ को।
बिल्कुल
तो आज आज मुझे कोई जानते हैं, अगर मुझे कोई पहचानते हैं तो मेरी मेहनत है वो, और मेरे जो पेरेंट्स हैं, जो जितने भी मेरे फ्रेंड्स लोग हैं, सबका ब्लेसिंग्स है मेरे साथ। तो जो मुझे आज मिलना होगा ना उसको कोई रोक नहीं पाएगा।
जी नहीं, बिल्कुल।
बट बात यहाँ आती है कि मैं किसी के लिए क्या कर सकता हूँ। अगर कोई प्रेस करता है कि हाँ अजितेश ने मेरे लिए ये किया, तो बोलने की जरूरत नहीं होती है, फिर वो भी ना अपने तक ही रखता हूँ मैं कि हाँ मैंने किया ना, ठीक है, शांत से रहो।
हाँ
आप अगले के लिए क्या करते हो ना, आज भी मेरे काफी हैं जो जूनियर प्लेयर्स हैं, ठीक है, शायद कभी मेरे कहने से कुछ हो जाता है या उनका मेहनत भी है इसमें सब कुछ, तो हमेशा उनको ये बोलता हूँ आप सेट हो गए ना, अब किसी और के लिए सेट करने की कोशिश करो उसको, अब उसको हेल्प करना, अब अपने बारे में सोचना बंद कर दो, क्योंकि आपको अब एक ऐसा इनकम है कि आप अपने घर का भी चला सकते हो, खुद भी चला सकते हो, लेकिन कोई बच्चा छोटा है जो नहीं कर सकता, प्लीज उसके लिए करो।
जी बिल्कुल।
तो ये सोच हमारी चलती रहती है। और आगे फॉरवर्ड में दीदी को करता हूँ कि ये भी काफी कुछ बोलना चाहती हूँ, क्योंकि मैं तो ऐसे ही बोलता रहूंगा बोलता रहूंगा मैं।
नहीं नहीं, मैं मेरे को अच्छा लग रहा है सर, क्योंकि मेरे को आप आप दोनों की ही आप दोनों से बात करके अभी तक ये समझ आ रहा है कि आप दोनों बड़े हुए एक बहुत स्ट्रांग वैल्यू सिस्टम के साथ, कि डिसिप्लिन है, डिटर्मिनेशन है, क्योंकि जो आपने प्रेशर की बात की उस तरह का प्रेशर सब नहीं झेल पाते।
<laughs> जी
आपने आपने अपने सामने देखा कि कैसे निकल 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 के आते रहे लोग। और उसके अलावा जो आपने अकेडमी का मेंशन किया वो भी सब कोई नहीं करता, वो जो पेड फॉरवर्ड वाली चीज होती है अरुणिमा जी, जो आपने पहले भी बोला था, वो सब कोई, किसी का पहला थॉट ये नहीं होता, किसी का दसवां बारहवां थॉट भी शायद ही हो कि हमने जो अपने लिए एक ऐसा कोई बहुत ज्यादा महल वाला हिसाब नहीं, पर अपने लिए एक सिक्योर कर लिया है तो आगे जस्ट एक इंश्योर करते हैं कि बाकी और किसी को उतने चैलेंजेस ना हो जितने आप दोनों को हुए।
जी
I am sure, क्योंकि जैसे आपने बोला बिहार में उस टाइम पे भी और अभी भी कोई बहुत ज्यादा hockey हुआ हो पाया नहीं है अनफॉर्चुनेटली।
जी जी।
तो मैं ये पूछना चाह रहा था कि ये जो वैल्यू सिस्टम है ये कहाँ से ड्राइव होना शुरू हुआ, कि कहाँ से आपको एकदम।
मैं इस पे यही बोलना चाहती हूँ, एक्चुअली मेरे मम्मी पापा दोनों ही ना बहुत स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी थे। एज इन, मैं जैसे मैं पटना में रही हूँ और पटना में एक वैसे इन्वायरमेंट हमेशा रहा उस वक्त, मैं नहीं नहीं भी तो two thousand nineteen ninety six ninety seven की बात कर रही हूँ।
जी
उस वक्त ऐसा इन्वायरमेंट नहीं था कि बहुत एकदम लड़कियों को आज़ादी और नहीं होता, एक बहुत सिक्योर इन्वायरमेंट है कि आप कभी भी कुछ भी जाओ।
एग्जैक्टली जी
बट मेरे मम्मी पापा इतने स्ट्रांग पर्सनालिटी थे, आप सोच सकते हैं उस टाइम पे मैं जाती थी खेलने के लिए सुबह पाँच बजे साइकिल से ग्राउंड जाती थी खेलने के लिए, फिर वहां खेलती थी। और जिस स्कूल में हमारा प्रैक्टिस होता था वही हमारा स्कूल भी था, तो कई बार यही होता था कि हम लोग वहीं से फिर स्कूल कंटिन्यू करते थे, सीधे चार बजे साढ़े चार बजे घर आते थे। तो सुबह पाँच बजे से साढ़े चार बजे तक हम लोग बाहर ही हैं।
जी
उस और हम लोग का शुरू में एक मतलब नहीं होता है कि चूंकि पटना में रहता तो हमारा पूरा परिवार पटना में रहता था, सभी लोग जानते थे।
जी
मैं ये नहीं कहूंगी कि मेरे फैमिली लोग हमारे अगेंस्ट थे, कभी भी नहीं रहे, वो लोग बहुत सपोर्टिव रहे हमेशा।
जी
मैं, मेरे extended family I am talking about, तो मेरे एक्सटेंडेड फैमिली में, लेकिन हाँ हो सकता है कि कुछ हो, वो तो हमें पता कभी नहीं चला क्योंकि वो मम्मी पापा हमारे तक आने भी नहीं दिए कभी भी।
जी एग्जैक्टली जी
और जो नेबर्स और आप सोसाइटी का जो होगा, मेरे मम्मी पापा उससे भी हम लोग को हमेशा सेफ रखें। उस इन, उस समय उस दौर पे हम मैं खेली हूँ वहां पे पटना में, नेशनल्स खेली हूँ, हर तरीके का।
जी
ऐसा भी नहीं कि हम लोग बहुत आ, आ, क्या कहते हैं फाइनेंशियली बहुत स्ट्रांग थे, we were exact you know कमाने खाने वाले फैमिली वाले हमारे थे, लेकिन तब भी पापा हम मम्मी पापा हमें टूर्नामेंट के लिए, क्योंकि बिहार में आपको टूर्नामेंट जाने के लिए पैसे भी नहीं मिलते थे, ना गवर्नमेंट से मिलते थे ना एसोसिएशन से मिलते थे, कोई टिकट का पैसा खुद ही दो, फिर ऑब्वियसली आप बाहर जा रहे हो तो आपको पॉकेट खर्च भी चाहिए, तो वो सब वो सब का सपोर्ट मुझे फैमिली से मिला, इमोशनल सपोर्ट मिला, हर तरह का सपोर्ट मिला।
हाँ जी।
तो और मेरे पापा हमेशा मेरे एक नहीं होता है कि वो हर समय जब भी अब अब उस वक्त रियलाइज नहीं होता है, आप जब बैठते हैं ना तो लगता है कि यार पापा जो जो बात बोलते थे, और हम लोग जाने अनजाने उसी बातों पे अमल कर रहे हैं।
जी।
मेरे पापा के लिए फैमिली बहुत इंपॉर्टेंट था, बहुत ज्यादा, बिसाइड एवरीथिंग। उनको फैमिली बहुत, उनके भाई, उनके बहन, उनका परिवार उनके लिए बहुत।
जी।
और आज हम टचवुड, हम तीनों में मैं यही देखती हूँ कि हम तीनों के लिए दुनिया में कुछ इम्पोर्टेंट हो ना हो, फैमिली बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी।
मेरा भाई, मेरी बहन, मेरा फैमिली, लाइक उनसे जुड़े हुए लोग, मेरी भाभी लोग हैं, सब बहुत प्यारी हैं, बहुत अच्छे। तो बस एक एक नहीं होता एक अच्छा, अभी बहुत रिसेंटली हम लोग अपनी मम्मी को लॉस किए, तो वो वो अभी उभरे भी नहीं है उस चीज से, बट जितने टाइम हम लोग रहे मुझे वो फील हुआ कि नहीं, we are strongly connected with each other, it just because of my dad.
जी।
वो हमेशा हम लोग को यही सिखाए कि पूरे वर्ल्ड में एक भाई बहन ही होते हैं जो अपने होते हैं, उनको हमेशा पकड़ के अपने एक ना इमोशनली, वो हम लोग को बहुत इमोशनली कनेक्टेड रखे हमेशा। तीनों भाई बहन हम लोग बहुत इमोशनली कनेक्टेड है, बहुत ज्यादा। तो वही है उनका वैल्यू। फिर ऑब्वियसली आप जो जिनसे आप बात करो हमेशा ट्राई करो कि उनको रिस्पेक्ट। मेरे पापा हमेशा बोलते थे कि तुम देखो, नहीं बचपन में मुझे याद है वो सब लाइन सब, कि जो पेड़ में बहुत फल होता है वो देखो झुक जाता है, जिसमें नहीं होता है वो खड़ा रहता है।
हाँ जी। जी।
अगर तुम में संस्कार है, तुम में अच्छी भावना है, या तुम अच्छा कर रहे हो, तुम्हारा सोच अच्छा है, तो तुम हमेशा झुके रहो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर सामने वाले को तुम्हारे झुकने से हैप्पीनेस मिल रहा है, झुक जाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि तुम्हारा कभी बुराई नहीं होगा, तुम अच्छे ही रहोगे और तुमको अच्छे ही बन के रहो।
जी।
तो हम लोग इस तरह का कई बातें, तो इसीलिए हमारा वो है। दूसरी बात आपने बोला कि अच्छा नहीं, आपने बस यही पूछा ना <laughs> फैमिली का बॉन्डिंग का, तो बस वही था हमारा, यही है कि हम लोग बस फैमिली के साथ लेके, फैमिली ही है लाइफ में और कुछ है नहीं। <laughs>
और इस फैमिली की वजह से ही हम आज जो भी काम कर रहे हैं, जस्ट
जी।
हाँ।
Because of family की। हाँ ठीक है, मेरे फादर स्पोर्ट्स पर्सन थे और उस फीलिंग को हम जानते हैं कि क्या होता है। और मैं काफ़ी ठीक है दुनिया देश पूरा घूमा हूँ मैं और सब कुछ देखता हूँ मैं। मेरा बहुत अच्छा रिलेशन है सबके साथ, पूरे इंडिया में काफ़ी अच्छा रिलेशन, इंडिया में पूरे वर्ल्ड में काफ़ी अच्छा रिलेशन है मेरा।
हम्म।
कि आज मैं जहाँ लीग खेलने जाता हूँ फॉरेन में, तो वहाँ पे जर्मनी में जैसे एक है लॉयर है, वो एक क्लब की मेंबर है, आज भी उनको मैं होस्ट मदर ही बुलाता हूँ मैं।
जी।
बट जब भी मैं चैट वैट करता हूँ तो मैं होस्ट मदर नहीं मदर ही बुलाता हूँ उनको मैं।
ओके।
तो वो बहुत अच्छे से जानती हैं इस चीज़ को।
जी।
तो ठीक है, देखिए लाइफ में सब कुछ इधर उधर चला जाता है, बट एक रिश्ता जो होता है ना वो लाइफ में हमेशा काम आता है और हमेशा बना रहता है।
जी।
तो उसको ना मिस किया जाए तो बेटर है। बहुत लोग होते हैं ना कि हाँ ठीक है चलो रिजर्व रहते हैं, तो रिजर्व रहने से कुछ नहीं होता। मैं ये मानता हूँ।
बिल्कुल।
आज ये ठीक है, आज मेरी मदर नहीं है, जब मेरी मदर का डेथ हुआ तो जब मैं घर पे था पटना में ही, तो मुझे उस टाइम फीलिंग आई कि जो मेरा कोच था वो उसको मेरी मदर अपना बेटा ही बोलती थी। उसने जो किया मैं कभी भूल नहीं सकता हूँ।
और जो उसका शशि कुमार राणा नाम है, और ऐसा नहीं कि सिर्फ वही एकेडमी, हमारे आरके हॉकी एकेडमी का कोच है वो, और
अकेडमी का कोच है।
जी
ऐसा नहीं कि और भी जो हमारे जो कोचेज हैं कि वो नहीं करना चाहते थे, लेकिन एक था तो सब लोग जानते कि एक है तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, कुछ जरूरत पड़े अगर भैया ने एक आवाज मारा तो सारे पहुंच जाएंगे एक मिनट में।
जी जी
तो जब वहां पर विधि अगर हो रहा था पटना में, तो मैं हमेशा देखता था जो कुक था वो हमेशा पच्चीस से तीस लोगों का खाना बनाता था दोपहर में, सिर्फ दोपहर की बात बता रहा हूँ मैं। तो इसका मतलब लगता है कि मेरे पास हमेशा लोग मौजूद रहते थे, मैं कभी भी अकेला महसूस नहीं किया।
जी
काफी लोगों से बात होती, बोलते कि यार कोई मिल नहीं रहा, कोई बात करने को नहीं मिला। तो हमें ऐसा लगा कि हमें जो संस्कार मिला है अपने पेरेंट्स से, तो मुझे लग रहा है कि सही में कुछ तो संस्कार मिला है कि जो आज हम इस चीज को कमाए हैं, वो एक कमाना मिलता है।
जी जी
क्योंकि बहुत लोग हमारे फैमिली मेंबर काफी लोग बोलते हैं कि जो ये काम है, जो आज ये बच्चे आगे खड़े रहते हैं, जो हम पे विश्वास रखते हैं वो लोग, तो ऐसे ये कमाया नहीं जाता, इसके लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है।
जी
तो बहुत खुशी होती है मुझे ये सब चीज सुन करके और बहुत देख करके कि शायद पेरेंट्स होते तो मम्मी तो काफी देखती, जब भी मैं फादर के नाम पे टूर्नामेंट करते हैं हम लोग सब लोग मिल करके, आरके हॉकी एकेडमी जो हमें और आरके फाउंडेशन मिलकर एक टूर्नामेंट करती है मैं मेरे फादर के मेमोरियल के नाम पे।
जी
तो उसमें जब आप देखते तो मम्मी हमेशा हमें गुस्से में या प्यार से बोलती थी कि हाँ अपने फादर का बारात लेकर आया ना घर पे, क्योंकि सामान वगैरह आना काफी, क्योंकि हम काफी कुछ करते हैं बच्चों के लिए उसमें।
जी
तो ये सब खूब सुनते थे हम हमेशा। ये चीज है कि कभी भी पेरेंट्स कुछ भी बोलते थे तो एक शायद हमारा ये संस्कार ही, हम कभी पलट के जवाब नहीं देते थे किसी चीज को, मुस्कुरा करके निकल जाते थे, चाहे कुछ भी। हमारी वाइफ भी है, भैया की वाइफ है, मेरी वाइफ है, सबको पता है कि सुनना तो है, बस आप एक ही चीज कीजिए, मुस्कुराइए और वहां से चले जाइए, खड़े मत होइए वहां पर।
<laughs> जी
<laughs> तो ये सब तरीका होता था हर चीज को।
<laughs>
तो जब कोई नया मेंबर आता है तो उन्हें समझा दिया जाता है पहले कि आप प्लीज इस चीज को आप देख करके थोड़ा समझ लीजिए। तो काफी चीजें हैं लाइफ में, बहुत सारी चीजें हैं, टफ लाइफ है। लाइफ में हमेशा सभी को बोलता हूँ कि लाइफ को ज्यादा ईजी मत लीजिए, कि आप सोच लीजिए कि अरे वो तो है ना, ऊपर वाला ही बोलते हैं, जब तक आप जितना मेहनत करोगे आपको उतना ही दिया जाएगा। ये लकी ड्रॉ तो है नहीं कहीं का।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
अगर कोई शेयर बाजार में, शेयर मार्केट में या बिटकॉइन में जाके जीतता है तो वो लॉस भी खाता है वो दूसरे दिन, जो आप अभी कल परसों में न्यूज में पढ़ ही लिए <laughs> जो हुआ है।
देखा अरुणिमा जी, अभी आपने, इन्होंने अपनी बात को ही उल्टा प्रूव कर दिया है। पहले ये कह रहे थे मैं लकी था,
जी।
हाँ।
अभी उन्होंने बोला लकी ड्रॉ नहीं है।
<laughs> अभी बोल रहा है वही तो ना, ये ये अपने आप को हमेशा अंडरएस्टिमेट करता है।
<laughs>
मैं इसके इंटरव्यू में
एग्जैक्टली।
बट मैं ये चीज मानता हूँ, ठीक है, नहीं नहीं मैं इस चीज को मानता हूँ कि बट एक लक
जितने इंटरव्यू देखती हूँ,
ब्लेस्ड कह सकते हो, लकी नहीं।
भी होता है वो।
ब्लेस्ड है।
<laughs> हाँ बोल सकते हैं कि ब्लेस्ड, हाँ मैं ये वर्ड अब यूज कर सकता हूँ क्योंकि कभी भी कहीं भी इंटरव्यू देता हूँ तो मैं अपना लकी वर्ड, हम लकी को मैं चेंज करके ब्लेस्ड यूज कर सकता हूँ मैं, क्योंकि मैं
ब्लेस्ड, लकी नहीं। वही है।
हाँ।
रिसेंट में इंटरव्यू दे रहा था मैं लकी यूज किया था, उससे पहले भी इंटरव्यू, अभी ये हफ्ते दस दिन की बात है, मैं काफी इंटरव्यूज वगैरह दिया हूँ मैं, तो सब मैं लकी, और पहले भी काफी साल पहले भी बात करता था मैं ऐसे ही बोलता था मैं, क्योंकि इतने लड़कों में और इतने टॉप के एकेडमी में जाना, मतलब कि मतलब कि इम्पॉसिबल होता है बहुत लोगों के लिए, और कौन नहीं ट्राई करना चाहता था वहां
जी हाँ, वही वही
बहुत लोगों के लिए इम्पॉसिबल, लेकिन कुछ लोगों के लिए पॉसिबल तो होता है।
पर।
So you are one of them जिनके लिए पॉसिबल होता
exactly exactly एग्जैक्टली।
हाँ, क्योंकि मैं बिहार का, बिहार में जहाँ कुछ था ही नहीं हॉकी के नाम का, कुछ भी नहीं, और वहां से मैं निकल के जा रहा हूँ और मुझे वहां पे रिस्पॉन्स मिला जस्ट because of एक मैच था हमारा कोई, उसके लिए।
जी जी
और उन्होंने कहा, वो बोलते हैं ना कि एक पहलू होती है, कड़ी होती है लाइफ की, वो ए के बंसल सर ने मुझे कहाँ देख लिया तो मुझे भी नहीं मालूम है, बस उन्होंने बस इतना ही बोला, अच्छा ये तू ही है ना, मुझे नहीं पता, मैं बस मुस्कुराया और चला गया वहां से।
बिल्कुल। <laughs> जी
क्योंकि मैं जिस पोजीशन पे ट्रायल दे रहा था ऑलरेडी वहां पे चौदह लोग ट्रायल दे रहे थे उस पोजीशन पे, उसमें इंडिया प्लेयर भी था एक उसके अंदर।
जी। बाप रे।
मैं तो यही सोच के गया था मैं तो एंजॉय करने गया हूँ अपना। <laughs>
नहीं, ऐसे में आज जब तक मजा आता रहे जो भी आप कर रहे हो, एंजॉय करना भी जरूरी है, टू बी वेरी फेयर। पर अ, जैसे आपने बोला कि बिहार, अगेन जो बिहार की बात हुई है, और उस टाइम पे खासकर, मैं आज से तीस साल पहले ले जाते हैं जिसको, अगर पच्चीस साल तीस साल, एक ऐसे स्टेट में जहाँ पे हॉकी उतना ज्यादा पॉपुलर नहीं है ये कह लो, या उतना ज्यादा फैसिलिटी नहीं है, जैसे आपने बोला नेशनल प्लेयर्स तक को अपना खर्चा करके टूर्नामेंट्स में जाना पड़ रहा है, ऐसे में धीरे धीरे करके ऊपर उठना, वो किस तरह का चैलेंज था इन that system?
जी जी जी।
है। um, <clears throat> मैं चूंकि बिहार से ज्यादा खेली हूँ, ये तो खेला भी नहीं है बिहार से कभी भी <laughs> शुरू में एक दो टूर्नामेंट खेला होगा तो मैं खेल, उसमें क्या हुआ था, होता क्या था, प्रॉब्लम क्या है एक्चुअली वहां पे सबसे बड़ा प्रॉब्लम था उस वक्त और अभी भी है, एसोसिएशन।
Hmm. Okay.
Association इतना बड़ा प्रॉब्लम है क्योंकि वो एक एक नहीं होता है, उनको समझ नहीं आ रहा है कि वो क्या कर रहे हैं या उनको क्या करना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है।
Okay.
क्योंकि जो जो एसोसिएशन के सेक्रेटरी हैं हमारे, उस वक्त भी थे, अभी भी हैं, बीच में I don't know उनका तो पता करना, उनको ट्रैक करना बहुत मुश्किल है, because वो अपना एकदम वो संकुचित करके रखते हैं हर चीज, वो कहीं ना वेबसाइट पे या कहीं अवेलेबल नहीं है, so you can't track his data कि वो क्या कर रहे हैं, कहाँ है, कितनी बार वो बने, कैसे इलेक्शन हो रहा है, क्या हो रहा है, आप कुछ ट्रैक नहीं कर सकते हो।
Okay. Hmm.
So he is that kind of person. तो वो एक वो hockey india के प्रेसिडेंट भी रहे हैं, ट्रेजरर भी रहे हैं, सेक्रेटरी भी रहे हैं, मतलब वो हर बड़े पद पे रह चुके हैं। ओलंपिक एसोसिएशन के वो सेक्रेटरी भी हैं, bihar hockey के सेक्रेटरी भी हैं, वो इतने बड़े बड़े पोजीशन पे रहे हैं। मुश्ताक, Mister Mushtaque Ahmad की मैं बात कर रही हूँ, लेकिन वो बिहार को कौन कोई इम्पोर्टेंस ही नहीं दे रहे हैं।
Okay. हाँ जी, हाँ।
bihar hockey के जो उनको, जहाँ के वो सेक्रेटरी हैं एसोसिएशन के, जहाँ पे जिनके हाथ में पूरा, क्या कहते हैं उसको, सर्वे सर्वा के हाथ में पूरा पावर है कि वो पूरा गेम पलट सकते हैं हर चीज का, लेकिन वो कुछ करते नहीं, वो सिर्फ अपने ग्रोथ का ही ध्यान देते हैं, मुझे ऐसा लगता है।
पावर। हाँ।
क्योंकि जब से वो hockey india में, hockey bihar में आए, वो hockey india में चले गए, वहां पे इतने बड़े बड़े पद पे रहे, कोई hockey india का प्रेसिडेंट रहेगा और उसके स्टेट में एक स्टेट चैंपियनशिप नहीं होगा तो ये तो शर्मनाक बात है।
बिल्कुल।
ये तो एकदम आज तक कोई कोई ना, ना, कोई नेशनल्स नहीं होते हैं, एस्ट्रोटर्फ तो है नहीं, आप ग्राउंड छोड़िए, एस्ट्रोटर्फ छोड़िए, ग्राउंड नहीं है। तो आप, हम लोग तो चूंकि स्कूल का ग्राउंड था वो भी फुल ग्राउंड नहीं था, स्कूल का भी ग्राउंड जो हमारा था काफी बड़ा ग्राउंड था, लेकिन हाँ वो आधे नहीं, वो थे लंबाई में था लेकिन चौड़ाई में पूरा नहीं नहीं था।
हाँ, स्कूल के जनरली आधे होते हैं मगर। वही, हाँ।
तो हम लोग भी वहीं खेले हैं, ऐसा नहीं कि बहुत एकदम फैसिलिटी में रहे और खेले, हम लोग वहीं से खेल के, लेकिन पूरा हमारे, हम लोग जब बाहर जाते थे खेलने के लिए तो पूरा शास्त्री गर्ल्स हाई स्कूल का नाम होता था, बिहार टीम का नाम होता था कि हाँ भाई वहां से आती हैं लड़कियां खेलने के लिए, टीम है वहां पे।
जी।
लेकिन अभी भी वही है, उनका रवैया ही नहीं बदलता है, उनको समझ ही नहीं आता है कि उनको प्लेयर्स के बारे में सोचना है, उनको अपनी बिहार की अच्छी टीम बनानी है। वो सिर्फ उन लोगों को ही चांस देते हैं जो उनका चापलूसी करे, उनके लिए देखने, उनके लिए उनको हमेशा अच्छा अच्छा बोले, उन पे कुछ बोले नहीं, उनको उंगली नहीं उठाए, उनके लिए वो बहुत अच्छे हैं, उनको हर नेशनल्स में उनका सिलेक्शन हो जाएगा, ट्रायल अब ट्रायल होगा नहीं होगा, कैंप लगेगा नहीं। एक अभी अभी रिसेंट ही मैं कल का ही मैंने एक फेसबुक पे स्टोरी भी डाला है कि पांच तारीख को उन्होंने, कल के बारे में है, जस्ट एग्जाम्पल मैं दे रही हूँ आपको, पांच तारीख को उन्होंने ट्रायल रखा है, सीनियर नेशनल होने वाला है, ठीक है, hockey hockey India senior national का, सीनियर नेशनल बहुत ही इंपॉर्टेंट टूर्नामेंट होता है, उसमें अगर आपको मेडल उडल आ रहा है तो आपको स्टेट में डी एस पी तक का पोजीशन मिलता है नौकरी में, ठीक है, अगर आपको कुछ अच्छा मेडल आ रहा है या आप कुछ कर रहे हैं, तो इतना इंपॉर्टेंट टूर्नामेंट है।
हाँ जी, हाँ जी। ओके। हाँ जी। हाँ जी।
उसका सिलेक्शन वो तीन तारीख को न्यूज आया कि पांच तारीख को सिलेक्शन है पटना में, वो भी सात बजे आप आकर के अपना दीजिए ट्रायल, ठीक है, और पंद्रह तारीख को टीम जानी है, ठीक है, पंद्रह तारीख से टूर्नामेंट स्टार्ट है, तो टीम I think तेरह को चली जाएगी अगर पंद्रह से स्टार्ट है तो।
हाँ। हम्म।
अब आप बताइए तीन तारीख को न्यूज, वो भी न्यूज में आया है पेपर में, ठीक है, छोटा सा आया है कि इतने तारीख को आप तीन तारीख को आ जाइए। तीन तारीख को जो भी लड़कियां आ रही हैं वो विमेन्स का है, जो भी लड़कियां, वो सिर्फ पटना की तो है नहीं, पटना से बाहर की भी है, बाहर भी खेलती हैं लड़कियां, और भी डिस्ट्रिक्ट्स में होंगी लड़कियां जो खेल रही हैं, उनको एक फाइनेंशियल, उनको टिकट पैसा कौन देगा, माँ बाप से उनको अरेंज करे, एक दिन में उनको टिकट अरेंज करना, अपना खाना पीना अरेंज करना है, और उसके बाद उनको पटना आना है, सात बजे पहुंच जाना है रिपोर्टिंग के लिए।
ओके। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। वही। और बिहार छोटा स्टेट भी नहीं है कहीं से भी।
सात बजे पहुंचने, हाँ, अगर सात बजे उसको तीन तारीख को, पांच तारीख को पहुंचना है तो चार तारीख को उसको ऐसी ट्रेन लेनी है कि सुबह पहुंच जाए, या उसको चार तारीख को पहुंचना है रात में।
हाँ।
अगर वो चार तारीख को रात में पहुंच रही तो रहेगी कहाँ वो लड़की, ठीक है।
एग्जैक्टली जी।
और अगर वो सुबह की ट्रेन ले रही है और सुबह लेट हो गया ट्रेन और दस बजे ट्रेन पहुंचती है तो वो तो ग्राउंड भी नहीं पहुंच पाई, तो उसका पैसा भी वेस्ट, सब कुछ। तो ऐसा आप मैनेजमेंट देखिए, आपको पता है कि पंद्रह तारीख को, ये तो है नहीं कि आज के आज उसी थर्ड को डेट आए कि पंद्रह तारीख को सीनियर नेशनल होने वाला है, डेट तो आपके पास पहले आ गया है, डेट तो hockey india की वेबसाइट पे बहुत पहले से, आप क्यों नहीं एक एक महीना पहले रख दिए ट्रायल, पंद्रह दिन पहले रखते और बीस पच्चीस दिन पहले रखने की, और उसके पहले वो बता देते कि भाई इतने दिन इतने तारीख को ट्रायल है, इतना दिन का कैंप लगेगा और टीम इतने, क्यों क्यों बिहार टीम का इतना बुरा इंप्रेशन है बाहर कि ये लोग सिर्फ खाना पूर्ति के लिए आता है बिहार टीम, दस दस पंद्रह बीस बीस गोल खाता है बिहार टीम और बस चली जाती है और कोई काम नहीं।
जी।
बिहार में प्लेयर्स को जॉब जो मिलता है वो ग्रुप डी का मिलता है, पता है आपको, और उसमें वो लोग खुश हैं because उनको एक्सपोजर ही नहीं है, उनको मालूम, उनको समझ ही नहीं आता है कि आप क्या कर रहे हो।
हाँ।
आप प्रमोशन लेकर के आगे काम करो वो बात दूसरी, लेकिन आपको स्पोर्ट्स से अगर जॉब हो रहा है तो ग्रुप डी बहुत हुआ तो ग्रुप सी अगर ऐसा मिलता। अभी तो जो आ रहा है ये क्या कहते हैं, बिहार सरकार जो स्पोर्ट्स के लिए निकाल रहा है, क्या अभी हुआ था चीकू अजितेश, वो जो
वैसे मेरे को चीकू के नाम से पूरे इंडिया जानती है।
<laughs>
हम्म।
<laughs> My nickname is Cheeku.
इसका एक्चुअली घर का नाम चीकू है तो हम लोग चीकू ही बोलते हैं।
हाँ हाँ, कोई नहीं। मैं मेरा एक बचपन का दोस्त है, बहुत क्लोज भाई है बेसिकली, उसका नाम भी चीकू ही है। मैं उसका कई बार असल नाम भूल जाता हूँ मैं उसका।
हाँ, मेरे को पूरे इंडिया चीकू के नाम से ही जानता है। <laughs> क्योंकि अजितेश कोई बुलाता है ना तो मैं भी थोड़ा कभी कभी कंफ्यूज होता हूँ
हाँ तो
<laughs>
<laughs> उस कॉलिंग में चीकू अजितेश।
तो तो वही है, तो वही प्रॉब्लम है। तो वो अभी जो नॉर्म्स आ रहे हैं उस हिसाब से तो इन बिहार में हॉकी प्लेयर को तो कभी जॉब ही नहीं मिलेगा, क्योंकि उसमें है कि नॉर्म्स जो आ रहा है,
अभी जो न्यू नॉर्म्स है, अभी न्यू नॉर्म्स है कि आपके पास प्लेस है तो आपको जॉब मिलेगी। और
अगर आपके पास मेडल है तो आपको जॉब मिलेगी। तो बिहार टीम के प्लेयर्स को तो जॉब मिलने ही वाली नहीं है कभी भी हॉकी में, हॉकी में, क्योंकि हॉकी में तो मेडल आएगा नहीं, क्योंकि वो तो ऐसे जमा जमा करते हैं, अच्छा तुम अच्छी हो आ जाओ, जाओ, तुम अच्छा हाँ तुमने फोन किया था हाँ आ जाओ, वो ऐसे ही वहां सिलेक्शन होता है क्योंकि उनके हाथ में है सब कुछ।
हाँ जी।
और वो ये बात समझते ही नहीं कि उनकी भी कितनी बेइज्जती होती होगी बाहर जब टीम जाती है।
बिल्कुल।
उनको, उन लोगों को तो पता है ना कि भाई बिहार से आई है टीम और बिहार के सेक्रेटरी है Mushtaque Ahmad जो पिछले पता नहीं कितने सालों से हैं। तो बहुत सारी ऐसी बातें हैं, ऐसी प्रॉब्लम्स है, इतने पॉलिटिक्स है वहां पे, छोटे छोटे बच्चे पॉलिटिक्स करते हैं, आप क्या बताएं, प्लेयर्स इन्वॉल्व रहते हैं ये सब चीज में, यहाँ का बात उधर, उधर का बात इधर, मतलब मतलब मैं परेशान हो जाती हूँ वहां जाती हूँ, मेरे को तो एकदम लगता है कि यार क्या यहाँ पे इतना मेस बना के रखा गया है।
जी।
ये सिर्फ और सिर्फ एसोसिएशन का प्रॉब्लम है और वो समझ नहीं रहे हैं कि वो अपना तो जिंदगी बना लिए हैं, कितने कितने बच्चों की जिंदगी वो ऑलरेडी बर्बाद कर चुके हैं और आगे करने वाले हैं, उनको बिल्कुल नहीं समझ आ रहा है।
हम्म। ऐसे में फिर बच्चे मेरे ख्याल से कम ही होते होंगे जो पिकअप भी करते होंगे हॉकी एज अ स्पोर्ट, अगर वो देख रहे हैं, स्पेशली जो इन the know है, स्पेशली जो जैसे आपके भी एक्सटेंडेड फैमिली में कोई बच्चा हो जो जिसने देखा हो क्लोजली कि हॉकी के साथ किस तरह का जर्नी रहा है स्टेट के अंदर खासकर, तो उसमें भी थोड़ा सा एक हेजिटेशन तो आएगा ही मेरे ख्याल से कि यार कुछ और सोच लेते हैं या तो
हॉकी हॉकी का थ्री स्टेजेस है बिहार में। बच्चे बहुत सारे आएंगे, ठीक है, पहला कुछ बच्चे इस फिर छोड़ने, फिर वो ना ये स्क्रूटनी होने लगता है, बहुत बच्चे बहुत सारे आएंगे, एक साल मैक्सिमम चलेगा, उसके बाद बच्चे देख लिए कि अरे यार ग्राउंड नहीं है, कहीं जाने के लिए खुद ही पैसा पेरेंट्स छोड़वा देते हैं जिनके पास पैसा नहीं है।
वही। जी
हॉकी अभी भी गरीब बच्चे खेलते हैं, अमीर बच्चे हॉकी नहीं खेलते हैं, अमीर बच्चे क्रिकेट टेनिस खेलते हैं, ठीक है, गरीब बच्चे खेलते हैं जिनके पास पैसे नहीं होते हैं, ठीक है, जिनके परिवार के पास, तो कई परिवार हैं जो टूर्नामेंट नहीं भेज सकते हैं, किट नहीं खरीद सकते, हॉकी स्टिक इतना महंगा आता है, एक नॉर्मल फैमिली को आप बोलिए हजार रुपया डाल करके आप स्टिक हॉकी स्टिक खरीद दीजिए अपने बच्चे के लिए, कौन दे पाएगा?
बिल्कुल बिल्कुल। जी
इतना आसान नहीं है हम लोग के लिए।
बिल्कुल।
और हॉकी स्टिक ही नहीं होता है, सिन गार्ड होता है, किट होता है, बहुत सारी चीजें हैं, जर्सी है, शॉर्ट्स है, शूज है, शूज इतना महंगा आता है।
जी।
तो वो तो, तो आधे बच्चे उधर से छोड़ के चले गए, जो थोड़ा कर सकते हैं वो स्टेट छोड़ के चले जाते हैं, दूसरे एकेडमी ये सब का ट्रायल देने लगते हैं, क्योंकि यहाँ तो कुछ होने वाला नहीं है। तो बिहार से बाहर जो भी अकेडमीज चलती हैं उन लोग उन सब का ट्रायल देते हैं और उधर शिफ्ट हो जाते हैं। आपको आप सोचिए अगर चीकू बिहार में होता वो कभी इंडिया खेल पाता? कभी नहीं खेल पाता।
पर मुश्किल है, हाँ, जिस तरह से आपने बताया।
वो प्लेयर इंडिया था, वो दिल्ली में था, इसीलिए वो खेल पाया।
जी।
आज उनके पास, आज Mushtaque Ahmad के पास बोलने के लिए सिर्फ यही है कि बिहार का ajitesh Roy है जो इंडियन प्लेयर है, बस उनके पास और दूसरा कोई एग्जाम्पल नहीं है। और वो भी बिहार का बेटा है, बिहार से खेला कभी नहीं है वो,
बिहार का प्लेयर नहीं है आज सच।
बिहार का वो प्लेयर नहीं है एक्चुअली देखा जाए तो। उन और इसका एक दूसरा स्टेज अभी हम लोग जो एकेडमी की ही बात आप जो पूछे हमसे उस वक्त, ये एकेडमी हम लोग शुरू किए, दिल से बोलते हैं, हम लोग शुरू किए कि पहले हमारा था ना कि चलो करते हैं पापा के नाम पे कुछ, ठीक है, तो ये टूर्नामेंट किए हम लोग, एक साल टूर्नामेंट बहुत अच्छा रहा, फिर सेकंड सेकंड ईयर किए तो भी अच्छा, तो सेकंड ईयर हम लोग को महसूस हुआ कि अरे बच्चे तो बहुत आ रहे हैं, तो चलो हम लोग वो शशि के बारे में बोला, वही शशि और चीकू मिलकर के ये लोग सोचा कि चलो, वो बोला भैया एकेडमी खोलते हैं, ये भी बोला कि हाँ हाँ चलो हम लोग को कुछ तो करना है बिहार में, अब चूंकि वापस हम लोग बिहार में आ गए स्पोर्ट्स को, हॉकी को लेकर के, तो हम लोग कुछ करना है, तो that's how we started the academy.
जी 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 जी
फिर हम लोगों ने रजिस्टर करवा लिया, सब कुछ किया, ठीक है, हमारा एकदम स्मूथली सब कुछ चल रहा था, क्योंकि उस वक्त तक हम लोग मुश्ताक सर को कोई देखना उनसे कुछ मांग नहीं रहे थे, ठीक है, मांग नहीं रहे थे।
जी।
और अपना क्या, उसमें भी उनको प्रॉब्लम था कि अरे ये लोग वापस आ गया, चीकू आ गया वापस बिहार, तो उनको टेंशन हो गया कि चीकू वापस आ गया बिहार, क्योंकि वो एक चीकू ही है जो जिसको इंडिया में लोग जानते हैं मुश्ताक सर के अलावा, बाकी तो बिहार में सब अपना सब जिनको जॉब हो गया वो छोड़ दिए hockey, और या जिनको नहीं हुआ वो इधर उधर चले गए।
जी। जी।
एनीवे, तो फिर उनको फिर हम लोग ने एफिलिएशन के लिए, अब हमारे पास सत्तर अस्सी नब्बे बच्चे हो गए, गर्ल्स बॉयज मिला करके प्रैक्टिस चल रही है, एकदम सीरियस प्रैक्टिस चल रही है। तो हम लोग सोचे कि चलो अब हम लोग अपने अकेडमी का एफिलिएशन ले लेते हैं। It's a very simple thing कि चलो हमारा अकेडमी अच्छा कर रहा है, बच्चे हैं, उनकी भविष्य हमसे जुड़ी है, तो हम उसका एफिलिएशन ले लेते हैं।
हाँ।
We applied affiliation in hockey India. It's hockey India का है कि आपको एफिलिएशन मिलेगा जब hockey bihar का सेक्रेटरी आपको एन ओ सी देगा, ठीक है, मतलब वो रिकॉग्नाइज करेगा। और इनको तो करना नहीं है, because ये इनका तो अब ईगो पे आ गया है कि अरे ये ऐसे कैसे होगा, ये कैसे hockey के लिए ये लोग काम करेगा, या ये लोग कैसे करेगा, या उनका उनको ये नहीं समझ आ रहा था कि प्लेयर हम बना रहे हैं, ये प्लेयर बिहार टीम से ही तो जाएंगे ना खेलने, आपको तो कुछ नहीं करना, आप अपना बैठिए, आप जहां हैं आप वहीं बैठे रहिए, अपने कुर्सी पे बैठे रहिए और अपना चलाते रहिए जो चला रहे हैं आप, जैसे कर रहे हैं।
हाँ।
प्लेयर हम बना रहे हैं, सब मेहनत हमारा है, किट हमारा है, हम लोग एक एक चीज, गोलकीपर का किट पचास साठ हजार का आता है, हम लोग दो दो गोलकीपर का किट अपने टीम को दिए हुए हैं। हर तीन चार महीने पे उनको ये, ये क्या कहते हैं वो jersey, T shirt, shorts, shoes, hockey, मतलब हर तरीके का फैसिलिटी हम लोग अपने अकेडमी में दिए हैं।
जी।
हम टीम बना रहे हैं, जो अकेडमी का नेशनल होगा वो हमारी टीम अकेडमी से जाएगी, और जो बिहार का ऐसे स्टेट नेशनल्स होते हैं उसमें वो आप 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 लेके जाइए, सिलेक्शन करके अपने जो जो आपको अच्छे लगते हैं मेरे बच्चे लेके जाइए, खिलाइए। तो हम लोग एक एक नहीं होता, एक म्यूचुअल हम लोग सोच रहे थे कि सब अच्छे से होगा, अब बिहार का नाम होगा, बिहार की टीम बाहर जाएगी, बिहार की टीम अच्छी करेगी, अच्छा गोल मारेगी, कम से कम खाएगी नहीं, दस दस बारह बारह गोल खा के नहीं आएगी। तो हम लोग ऐसा पॉजिटिवली इसको शुरू किए कि अरे मुश्ताक सर तो हैं ही, he will help us out, और ऐसे ऐसे हो जाएगा। I don't know उनको क्या हो गया, क्या उनके दिमाग में आ गया, क्या कौन क्या <laughs> उनको बता दिया, वो अलग ही ईगो में आ गए हैं। वो हमें एफिलिएशन नहीं कर दिए दिए दो साल से हम लोग ट्राई करते रहे, उनको ईमेल पे ईमेल, रिमाइंडर पे रिमाइंडर, hockey india को रिमाइंडर, hockey india बोल रहा है कि अरे वो दे ही नहीं रहे तो हम तुमको कैसे क्या करें बताओ, ठीक है। फिर बीच में क्या हुआ कि hockey india में ये जब वहां पे प्रेसिडेंट, कोई प्रेसिडेंट, सेक्रेटरी या ट्रेजरर, इन तीनों में से कोई एक मेन पोजीशन पे वो वहां पे थे, तभी उन पे सी बी आई का केस हो गया, तो वो चार्जशीटेड भी हैं अभी, तो चार्जशीटेड है जिसके कारण उनको वहां से रिजाइन करना पड़ा।
जी।
तो जब वो वहां से रिजाइन किया, hockey india में उथल पुथल हुआ और फिर एक नया एडहॉक कमेटी बना।
हाँ जी।
एडहॉक कमेटी हमें एफिलिएशन दे दिया,
ओके।
जब एडहॉक कमेटी एफिलिएशन दिया, हम लोग बहुत एक क्या था कि अरे चलो हमने एफिलिएशन मिल गया और हम लोग अब, लेकिन एफिलिएशन का प्रोसेस पूरा नहीं हुआ, अकाउंट्स डिपार्टमेंट्स और ये सब, और हम फिर से ईमेल करना शुरू किए कि अरे अकाउंट्स डिपार्टमेंट को बोलिए क्या करना है, जबकि मैं मतलब हर पेपर हर चीज के लिए तैयार सब चीज कर रही हूँ और अकाउंट्स डिपार्टमेंट मुझे कॉन्टैक्ट ही नहीं कर रहा है, कॉन्टैक्ट ही नहीं कर रहा है। फिर से इलेक्शन हुआ, फिर नई नई टीम कमेटी बन गई, फिर से कमेटी वही हो गया कि अरे जब तक बिहार से नहीं आएगा आपका तब तक हम तो आपका हम कैंसिल करते हैं। तो मेरा एफिलिएशन फिर से कैंसिल कर दिया गया।
अरे।
आप सोचिए हम लोग को कितना टॉर्चर किया जा रहा है एक एफिलिएशन के लिए, जबकि मैं सिर्फ हॉकी के लिए काम कर रही हूँ।
हम्म। जी।
hockey bihar और hockey india का फर्ज होता था कि हमें हेल्प करे, हमें सपोर्ट करे कि हम लोग और अच्छे प्लेयर्स बना सके। उन लोगों को कोई मतलब ही नहीं है। उन लोग को लग रहा है कि पता नहीं मैं क्या कर रही हूँ, बिहार में प्लेयर बना के क्या यू एस भेज दूंगी, इंग्लैंड भेज दूंगी, क्या उनको लग रहा है प्लेयर क्या करेंगे वो, या हम लोग ऐसा क्या गलत काम कर रहे हैं। अगर हम मैं गलत काम कर रही थी तो मैं मानती भी कि नहीं मैं डिस्ट्रॉय कर दी पूरा बिहार टीम का, इतना अच्छा बिहार टीम हमेशा विनर और रनर होता था, अब देखो गोल खा रहा है, ऐसा भी नहीं है।
जी।
हमारी टीम जब जाती है खेलने तो एकेडमी की टीम जो प्राइवेट टूर्नामेंट भेजते हैं उसमें तो अच्छा करके आती है,
जी।
अच्छा खेलती है। हम लोग टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज करते हैं कि बिहार के प्लेयर्स को मिले खेलने के लिए कुछ। हम लोग अपने पैसे से, हमारा जो भी फंड है सिर्फ हमारे पॉकेट से है, हम लोग किसी से फंड नहीं ले रहे हैं, कुछ नहीं है हमारा, सिर्फ अपना पैसा लगा करके। मैं मैं यहाँ इंग्लैंड में रहती हूँ, मैं यहाँ से सिर्फ बिहार के लिए काम करती हूँ, कितना इमोशनली अटैच हूँ मैं बिहार के हॉकी से, और वो लोग नहीं है।
जी।
hockey india बिहार के हॉकी से अटैच, सेंटिमेंटली अटैच नहीं है। उनको नहीं दिख रहा है कि सेक्रेटरी वहां पे मिस्टर Mushtaque Ahmad क्या कर रहे हैं, वो किस तरह का गेम खेल रहे हैं। मेरा कैंसिल किया गया, मैं आपको सच बताती हूँ, मेरा इतना दर्द मेरा अंदर से निकलता है, मेरा कैंसिल किया गया। मैं पूछी क्वेश्चन जब hockey india से कि किस बेसिस पे मेरा कैंसिल किया गया, तो उनका सिंपल सा जवाब था कि hockey bihar ने आपको रिकग्निशन नहीं दिया, मतलब उन्होंने अप्रूवल नहीं किया। तो मैं मतलब उन्होंने आपका कैंसिल ये डिनाई कर दिया, मतलब किस बेसिस पे, कोई तो बेसिस होगा ना।
हम्म। जी।
hockey india मुझे नहीं बता रहा कि क्या बेसिस पे उसने किया, आप उनसे पूछो जा करके। फिर मैं उनको मेल पे मेल कर रही हूँ hockey bihar को कि अरे बताओ तो किस किस बिना पे आपने मुझे कैंसिल किया, मेरा कुछ गलती तो मैं उसको ठीक करूंगी।
जी बिल्कुल।
हर तरह के होता है ना कि अच्छा आपने ये आप में ये ये नॉर्म्स पूरा नहीं किया, ओके ठीक है मैं ये करती हूँ, मुझे टाइम दीजिए, दो महीने तीन महीने जो भी है। अगर ऐसा ही कुछ मैंने गलती किया है या गलत मैं कर रही हूँ तो मैं मुझे टाइम दीजिए, मैं उसको ठीक करूंगी और मैं फिर करूंगी।
जी।
अगर आप ग्राउंड बेसिस पे करेंगे तो आप बताइए कि hockey bihar में हॉकी टीम के लिए कौन सा ग्राउंड है? कोई ग्राउंड नहीं है, कोई भी परमानेंट ग्राउंड नहीं है जो हॉकी का प्रैक्टिस हो सके।
जी।
तो वो भी जवाब नहीं, तो मुझे कोई जवाब नहीं, ना hockey india दे रहा है जवाब कि मेरा क्यों कैंसिल किया गया, ना hockey bihar दे रहा है जवाब कि मेरा क्यों कैंसिल किया गया। आप बताइए अब मैं क्या करूं? आप सोच रहे किस लेवल का पॉलिटिक्स और किस लेवल का टॉर्चर हमें किया जा रहा है वहां पे, सिर्फ इसलिए क्योंकि हम लोग हॉकी को बढ़ावा देना चाहते हैं, हम लोग प्लेयर्स के लिए कुछ अच्छा करना चाहते हैं, बस इसीलिए। और ना उनसे हम कुछ मांग रहे हैं, उनसे हम कुछ भी नहीं मांग रहे हैं, लेकिन फिर भी उनको फिर भी उनको प्रॉब्लम है।
एग्जैक्टली जी।
अब क्या बोला जाए इस बात में?
तो ऐसे में फिर एक बार को ये आता है दिमाग में कभी कि यार कुछ और सोचते हैं अभी के लिए, या किसी और स्टेट में सेटअप करते हैं पहले?
नहीं नहीं, बिल्कुल भी नहीं।
वो तो सवाल ही वो तो सवाल ही नहीं उठता है।
<laughs>
हम लोग आप आपने इस पहले सबसे पहले पूछा ना कि ये कहाँ से आप लोग में आया है। हम लोग में ना जो संस्कार और फाइटिंग स्पिरिट जो है ना, ये मेरे पापा मम्मी से ही आया है। अंत तक छोड़ेंगे ही नहीं, कब तक किसी को कोई रोक लेगा। हम उस देश में रहते हैं, उस देश के लोग हैं जहाँ पे सिर्फ लोग दो सौ साल पाँच सौ साल जो भी है वो सिर्फ फाइट ही करना सीखा है।
<laughs> ये भी ठीक है।
हम फाइट करेंगे, कितना दबा लोगे या कितना कर लोगे। मैं तो यही कह रही हूँ कि आप मुझसे बात करो, आपको प्रॉब्लम है आप मुझे बताओ कि अरुणिमा अजितेश मुझे इस बारे में तुमसे प्रॉब्लम है, आप बोलो।
जी।
हम लोग एक वो एक टेबल पे वो मुझे पहचानने से, अभी मैं गई थी इंडिया, ही जस्ट वो एकदम मुझे पहचान नहीं रहे हैं मेरे जैसे। वो अगर मुझे नहीं पहचान रहे हैं, जो अपने बिहार में सबसे पहले नेशनल टीम जो गई थी उसमें से पहला नाम मेरा था। पहली बार किसी का हॉकी से रेलवे में जॉब हुआ था, उस दो लड़कियों में से एक मैं थी, सिर्फ दो लड़की का होता उसमें से सिर्फ वो, उसमें से मैं एक थी। तो और वो वो मुझे, मेरी सारी फ्रेंड्स को वो जान रहे हैं और मुझे नहीं जान, मतलब इतना आश्चर्य होता है आप ऐसे आदमी से क्या बात कर पाइएगा जो आपके साथ सामने आके बात नहीं करना चाह रहा, आपसे बैठ के फोन करते हैं तो उठाता नहीं।
जी।
मेरे तो अब तो मेरे तो फोन भी ब्लॉक कर दिए नंबर। <laughs>
<laughs> वो उनको होगा ना कि नहीं नहीं करने बात तो फिर क्यों देखना फोन भी।
वही बात है ना, उनको इसी बात का मुझे लगता है मुश्ताक सर को ना इसी बात का अहम अहंकार जो भी आप कह लें कि जो हिम्मत देखते हैं तुम क्या कर सकते हो, जो करना है कर लो, हम तो नहीं देंगे, वो वाला उनको। और उनसे कोई बोलने भी तो नहीं वाला वाला है ना।
जी।
वहाँ पे बिहार में कोई प्लेयर या कोई उनके अगेंस्ट नहीं बोलता है कि नेशनल जो खेलने मिलता वो भी नहीं खेले मिलेगा, क्योंकि नेशनल नहीं खेलोगे तो जॉब नहीं, जॉब में प्रॉब्लम है, हर जगह वही है।
जी।
तो नेशनल नहीं खेलोगे तो जॉब नहीं मिलेगा, तो उस चक्कर में वो लोग हो जाते हैं एकदम शांत रह जाते हैं। जिनका जॉब हो गया है, जो थोड़ा एडमिनिस्ट्रेशन लेवल पे उनके साथ काम करते बोलते हैं अबे मेरे को क्या लेना देना, मेरा तो जॉब हो चुका है, अब जिसको जो करना है।
हाँ।
हर लोग एक टेम्परामेंट में नहीं आता ना, मैं उस टेम्परामेंट में हूँ कि नहीं मुझे तो करना है, मुझे अब वो कचरा <clears throat> hockey का कचरा जो है वहां पे गंदगी जो फैला हुआ है उसको साफ करना है। अब उसके लिए मुझे कितना भी टाइम, कितना भी समय, कितना भी मेहनत लग जाए, वो मैं करूंगी ही करूंगी।
नहीं, ये ये इस चीज को डेफिनेटली प्रेज करना बनता है, because कई लोगों ने शुरू किए हैं इस टाइप की चीज, इस टाइप की अकेडमीज अलग अलग स्टेट्स में, not just Bihar, अलग अलग स्पोर्ट्स के लिए।
देखते हैं कब तक रोक पाते हैं।
पर जिस तरह से आपने अभी तक का जर्नी बताया, काफी लोग हैं जो हाथ जोड़ चुके हैं काफी पहले आपसे, अब आपके अभी तक से भी काफी पहले। तो ऐसे में hats off, definitely hats off.
नहीं।
आप आप दोनों के हिसाब से फैंस हो गए या मेरे जैसे लोग या इस चैनल जो जो इंटरव्यू देख रहे हैं उस टाइप के लोग, हम लोग क्या कर सकते हैं इस चीज में हेल्प करने के लिए?
ठीक है, तुम बोलोगे?
देखिए इसमें <laughs> यही है कि आप लोग हमारी जो आवाज़ है उसे सभी तक पहुंचाएं कि हम कोई गलत कॉज के लिए काम नहीं कर रहे हैं।
जी जी।
आप हमें बताइए कि अगर हम कुछ गलत कर रहे हैं तो आप प्लीज़ हमसे बात कीजिए, हमें गाइड कीजिए कि शायद आप ऐसे गलत कर रहे हैं, आप इस चीज़ को ऐसे मॉडिफाई कीजिए, आप इसको चेंज कीजिए, ताकि हो सकता है, देखिए कोई ऐसा नहीं तो कोई बहुत पक्का होता है हर चीज़ में, गलतियां सबसे होती है, अच्छाई भी सब में होती है, ऐसा तो नहीं होता।
बिल्कुल बिल्कुल। जी
लेकिन वन वन टू वन आप टॉक तो करो, आप बात तो कीजिए, आप मेरे से बात कीजिए, हमारे फाउंडेशन के मेंबर लोग से बात कीजिए, हमसे नहीं बात करना, फाउंडेशन के मेंबर से बात कर लीजिए कि भाई ये प्रॉब्लम है, आप ऐसे कीजिए तो हमें फिर ठीक लगेगा, शायद हम उसको चेंज कर दें।
जी।
बट वो चीज़ नहीं हो रहा ना। हम तीन साल से ये चीज़ कर रहे हैं। आप जहाँ गिव अप की बात है, जहाँ मैं आपको वर्डिंग है तो गिव अप नहीं करने वाला मैं, क्योंकि हमारे पास फंडिंग किसी और की नहीं, हमारी पर्सनल फंडिंग है, तो इसलिए टेंशन नहीं है हमें।
बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, तो ये सब चीज़ का ज़्यादा नहीं सोचता मैं। और जहाँ तक ये है, ये तो सरफरी इसको बोलता ही है हम लोग, हम घर वाले सरफरी बोलते हैं इसे। तो ये जहाँ बोलते हैं ना, ये चिपक जाती है तो छोड़ते नहीं फिर उसको।
<laughs>
तो बस हमारा यही मैसेज है कि प्लीज आप हमसे बात तो करो, आप हमें बताओ हम क्या कर सकते हैं। हम hockey के लिए कर रहे हैं ना, हम किसी और चीज के लिए नहीं। कोई हम तो किसी को पैदा तो किए नहीं है कि हमें उससे लेकर के जाना है।
जी
अरे आप अपना ही नाम कर लो, ले जाओ, हमसे मेहनत कर रहे हैं, हम जो चाह रहे हैं हमें करने दो ना उस चीज के लिए। हम बिहार के लिए कर रहे हैं ना। कहीं भी कुछ भी टैग आता है, R K Roy hockey academy, side में ब्लॉक में क्या लिखा आएगा, बिहार, और तो कहीं लिखा कर नहीं आएगा कुछ भी।
जी।
सारे स्टेटों में हर एकेडमीज खेलती है, हर स्टेट में एक्सेप्ट बिहार।
बिल्कुल। हाँ,
आप किसी भी स्टेट में उठा लो, हर आप गूगल पे भी चले जाओ, हर चीज में देखना, हर एकेडमी जो नेशनल होता है हर स्टेट की टीमें आती हैं, उसमें एकेडमीज की रहती है हर स्टेट से एक्सेप्ट बिहार। ऐसा क्यों? बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, बहुत सारे सवाल हैं, लेकिन उसका जवाब ढूंढते ढूंढते आदमी की जिंदगी निकल जाएगा। तो मैं तो
वही
मैं
हमेशा देखिए, मैं एक इंडिया प्लेयर हूँ, मैं सब कुछ हूँ, मैं पूरा दुनिया देखा, हर चीज देखा, मैं एक ही चीज बोलता हूँ कि आप गाइड तो कीजिए। अगर आप ऐसे चुराते हुए भागते रहेंगे इधर उधर तो कैसे बात बनेगी? हम बात करने को तैयार हैं, आप बताइए तो सही। ठीक है, आप फोन पे नहीं, वीडियो कॉल पे नहीं, अरे मेल पे ही बता दीजिए, मैसेज पे बता दीजिए कि प्लीज चेंज this things.
वही।
हम्म।
हो गया, इतना ही तो कहना है ना। सर्वे सर्वा तो आप ही हैं, हम तो है नहीं, हम तो एक कड़ी हैं जो काम कर रहे हैं।
जी।
जैसे दीदी ने बताया कि हम कुछ मांग थोड़ी ना रहे हैं, अगर आप अच्छा काम लगेगा, हम भी अच्छा काम करेंगे तो हम भी फंडिंग करने को रेडी हैं, इतना भी बोलते हैं हम, बट अच्छी चीज के लिए फंडिंग करेंगे, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आज हम हमें अकेडमी चला रहे, इतने बच्चे हैं, हम सब कुछ करते हैं ना उनके लिए, तो अगर आप अच्छा चीज कर रहे हैं तो हम उसके लिए भी रेडी हैं, बट हमें गाइडेंस चाहिए सही कि आप क्या चाहते हैं, वो चीज बताना पड़ेगा और क्या मांग रहे हैं हम।
वही गाइडेंस से भी ज्यादा बात तो करो कम से कम।
वही आपके माध्यम से मैं बस एक ही रिक्वेस्ट करती हूँ।
बात तो करो आप कम से कम।
अब मेरा पूरा का पूरा रिक्वेस्ट जा रहा है hockey india पे कि आप आप रिकग्नाइज कर रहे हो कि हम मैं इतना काम कर रही हूँ, इतना मेहनत कर रही हूँ, हमारा अकेडमी या हमारा फाउंडेशन, हमारे कोचेज, सब लोग पूरा दिल से लगे हुए हैं, लेकिन प्लेयर्स को अगर हम लोग टूर्नामेंट नहीं देंगे तो उनका उनका फ्यूचर सेफ नहीं है।
जी।
ठीक है, उनसे बस hockey india से, hockey india के प्रेसिडेंट अभी नए बने हैं, उनके उनसे या एक नया जो टीम बना है उनका, उन लोग से रिक्वेस्ट है हाथ जोड़ के मेरा कि आप लोग प्लीज हॉकी में hockey bihar का एसोसिएशन के पर ध्यान दीजिए।
जी।
वहां काम सही नहीं चल रहा है, देर बहुत बहुत सारा लूप फॉल्ट है वहां पे जो आपको पहचानना चाहिए, क्योंकि वो हॉकी के डेवलपमेंट के लिए अच्छा नहीं है बिहार में हॉकी के डेवलपमेंट के लिए। और एज अ hockey india आपको हर स्टेट को इक्वली ही देखना चाहिए। आखिरकार हॉकी में कोई भी एकेडमी क्यों नहीं है बिहार की? आप क्यों नहीं क्वेश्चन करते हैं? बिहार सदियों से इतना गोल खाता, मतलब सदियों से नहीं लेकिन हाँ कुछ सालों से इतना खराब परफॉर्मेंस करता है, आप क्यों नहीं पूछते हैं एसोसिएशन से कि क्यों आपकी टीम इतना खराब परफॉर्मेंस और कंटिन्यूअसली इतना खराब परफॉर्मेंस करती है, क्या प्रॉब्लम है?
जी।
आप क्यों नहीं आर के रॉय हॉकी एकेडमी को एफिलिएशन देना चाहते हैं, क्या प्रॉब्लम? ये उनकी एज अ पेरेंट, मुझे तो अभी लगता है कि hockey india गार्जियन है ना हमारे।
जी।
अगर मैं हॉकी एकेडमी चला रही हूँ या मैं इसको एफिलिएशन चाहती हूँ तो he is a guardian, उनको ये सब सॉर्ट आउट करना चाहिए कि तो आपको क्या प्रॉब्लम है hockey R K hockey academy से कि आप एफिलिएशन के लिए मना कर रहे हैं। तो ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी अब ज्यादा बन जाती है।
जी।
मैंने उनको कितनी बार रिक्वेस्ट किया कि प्लीज आप लोग, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है हमें एफिलिएशन दिलवाना। अगर वो आदमी नहीं समझ रहा है, उस आदमी को कोई मतलब नहीं है हॉकी का, एक स्टेट चैंपियनशिप नहीं कराते हैं, ऐसे ही चली जाती है टीम, कोई कहाँ कभी कैंप नहीं लगता, मतलब इतना बुरा हाल है, मैं क्या क्या काउंट करवाऊं। बस मेरा आपके थ्रू उन लोग तक बात मेरी पहुंच जाए तो मैं सच में रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज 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 हमारी बात सुनिए, या जो भी हॉकी के सर्वे सर्वा है इंडिया में वो लोग हमारी बात सुने और बिहार में थोड़ा सा बदलाव लाने का कोशिश करिए, नहीं तो बिहार का हॉकी एकदम बहुत बुरी हालत में है।
जोड़ तोड़ के टीम कब तक जाएगी आखिरकार।
बिल्कुल बिल्कुल। यहाँ पे मैं एक छोटी सी रिक्वेस्ट कर देता हूँ, जो भी हम हमारे जो भी जुड़े हुए हैं इस इस इंटरव्यू को देख रहे हैं अभी तक, प्लीज़ इस आवाज़ को जितना ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचा सके आप। और बिहार में जो पावर्स में बैठे हैं लोग और जो इस इस टाइप के डिसीजंस में कुछ भी हेल्प कर सकते हैं, तो वहाँ तक अगर हम कोशिश करके पहुँचा सके तो प्लीज़ हम अपने एंड से तो जो कर सकते हैं वो करेंगे। बाकी तो तो यहाँ यहाँ पे
Thank you, thank you very much.
Thank
हम हमारे जैसों के लिए थोड़ा सा लक वाला फैक्टर आ जाता है ऐसे में।
<laughs>
<laughs>
देखिए, हम लोग तो सिर्फ काम करने वाले, हम लोग अब सिर्फ काम
नहीं, आप बहुत
बिल्कुल
करना चाहते हैं और काम करेंगे ही। बस हमें चाहिए कि हाँ, बस हमें इस चीज़ की हमारी आवाज़ पहुँचे सभी तक कि प्लीज़ हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप कुछ तो कर लीजिए, कुछ तो बताइए, बात तो कीजिए, बताइए। मैं तो यही बोलता, बात करके बताइए तो सही, हम और क्या कर सकते हैं, तो प्लीज़ कुछ करवाइए।
जी,
<laughs>
नहीं बिल्कुल, हम हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेंगे। एक चीज़ यहाँ पे अजितेश जी आपसे मैं आ रहा है मुझे दिमाग में कि जो फॉर्मर प्लेयर्स का पूरा कम्युनिटी है, मैंने देखा भी है आपका इंटरेक्शन काफ़ी रहता है the legendary Dhanraj Pillay sir से, और मैं मैं अरुणिमा जी को वही बता रहा था अभी जब लास्ट टाइम बात हुई थी, मैं उनसे मिला था एक बार, हमारे स्कूल आए थे वो as a chief guest.
Okay.
तो मेरी लाइफ का काफ़ी बड़ा मोमेंट है आज तक भी कि मैं उन उनसे मिल पाया। तो इस इन उस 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 स्टैचर के प्लेयर्स और उस तरह के और भी बाकी आप भी उसी टीम के साथ खेले हैं, फॉर्मर प्लेयर्स का जो कम्युनिटी रहता है वो इस चीज़ में कितना हेल्प कर सकता है, नहीं कर सकता?
देखिए, इसमें क्या होता है कि सभी लगभग सभी स्टेटों पे अपने अपने सभी अलग अलग स्टेट से हैं, तो ऑलरेडी सभी अपने अपने स्टेट्स में काम कर रहे हैं, तो किसी दूसरे स्टेट में इंटरफेयर करना थोड़ा मुश्किल होता है इस चीज़ में।
जी।
और जहां आपने धनराज सर का नाम लिया, तो धनराज सर एक ऐसे पोजीशन में बैठे हैं कि ये सब चीज़ों के लिए हमें खुद से फाइट करना पड़ेगा, क्योंकि शुरुआत हमने की है तो अंत भी हमें ही करना पड़ेगा।
हम्म जी।
वो है कि उनका एक हाथ है, बोलते हैं एक हाथ है, बट फाइट तो हमें करना पड़ेगा।
नहीं, मैंने ये क्वेश्चन स्पेसिफिक इसलिए पूछा क्योंकि अब जो hockey india के प्रेसिडेंट भी हैं दिलीप टिर्की साहब, वो भी फॉर्मर प्लेयर रहे हैं खुद, उन्होंने भी ये सारी स्ट्रगल बहुत डिटेल में देखी होगी I am sure अपने टाइम में भी।
जी।
तो उनके एंड से कुछ हो पाई है अभी तक बात उस उस तरफ से?
अभी इतना इतने ज़्यादा ओपनली मेरी बात नहीं हो पाई है इस चीज़ों पे, लेकिन हाँ अभी अभी जैसे वर्ल्ड कप चल रहा था तो अभी काफ़ी बिजी थे सभी लोग, तो मैं सोच रहा हूँ कि एक बार ये सब सब कुछ खत्म हो जाता है, थोड़ा फ्री हो जाते हैं, तो फिर मैं उनसे बात करूंगा इस चीज़ के लिए।
जी।
एक्चुअली दिलीप दिलीप सर का अभी रिसेंटली ही वो बने हैं और जैसे वो बने हैं वैसे ही वर्ल्ड कप का काम शुरू हो गया, so he is quite busy on that.
हाँ हाँ हाँ।
फिर हमारे लाइफ हमारे लाइफ में बहुत बड़ा ट्रॉमा आ गया मम्मी को लेकर के, मम्मी काफ़ी दिनों से बीमार भी थी, तो we were very busy in that area, तो हम लोग उधर भी, बट हाँ अभी थोड़ा अब अभी सब शांत हो रहा है। So we will try, we will try, but obviously जो भी होगा वो एक <clears throat> नियम के तहत होना चाहिए, नियम के तहत होना चाहिए।
जी बिल्कुल
और मैं वही, अगर मैं दिलीप सर से बात करूंगी भी तो नियम के तहत ही बोलूंगी कि आप नियम के तहत ऐसा कुछ नॉर्म्स बनाइए कि अगर एसोसिएशन, स्टेट एसोसिएशन प्रॉब्लम कर, क्रिएट कर रहा है तो उससे लड़ने का भी तो कोई तरीका होना चाहिए ना।
बिल्कुल बिल्कुल जी
hockey india के पास उसको उसको समझ उसको संभालने का, इस तरह से प्लेयर्स और अकेडमीज को हैरेस और टॉर्चर तो नहीं किया जा सकता है। तो इस बारे में बात करेंगे डेफिनेटली।
बिल्कुल बिल्कुल
I think मुझे पूरी उम्मीद
तो मैं दिलीप भाई के साथ खेला भी हूँ मैं, तो हाँ, तो मैं हर चीज सिचुएशन देख करके बात करता हूँ मैं कि कब बात करनी चाहिए किस चीज के लिए, तो उस हिसाब से मैं जाऊंगा मैं।
हाँ जी एग्जैक्टली ना, बिल्कुल बिल्कुल नहीं नहीं फॉर श्योर। तो अगेन मैं मैं अपनी कम्युनिटी से तो रिक्वेस्ट कर ही सकता हूँ, मैं अपने एंड से भी कोशिश कर सकता हूँ जहाँ तक पहुँच सके ये आवाज़, उसके अलावा फिर देखते हैं आगे कैसे रहता है। ख़त्म करने से पहले एक दो छोटी छोटी लाइट चीज़ें पूछना चाहता हूँ, क्योंकि मैं मैं देख पा रहा हूँ आप उस पूरे जर्नी को रिकॉल करते हुए काफ़ी उस उसको फील कर रहे हो,
भावुक भावुक हो जाते हैं ना।
एंड वेरी फेयरली सो, क्योंकि मैं अगर इमेजिन करूँ आपके शूज में अपने आप को, तो पता नहीं मैं कितना टाइम तक इस चीज़ को खींच पाऊँ, to be very to be very honest. पर अगर मैं आपके हॉकी करियर्स की जर्नी की अगर बात करें थोड़ी सी, वो कौन सा एक मोमेंट होगा आपके, दोनों दोनों से है ये सवाल, जहां पे आपको लगा कि यार अब कुछ कर लिया है हॉकी में?
<laughs> पहले मैं ही बोलना चाहूंगा, मेरे को तो अभी तक फीलिंग नहीं आती है कि अभी तो कुछ किया हुआ है। <laughs> पता नहीं, एक एक्साइटमेंट होती है ना, चाहे मैं फर्स्ट बहुत छोटा जब मैं बोला था कि प्रीमियर हॉकी लीग खेला था मैं, तो उसका फाइनल जीता या फिर और टूर्नामेंट्स इंडिया टीम के लिए जीता, लेकिन ना मेरे को कभी ना अंदर से सेटिस्फैक्शन नहीं होता आज भी, पता नहीं क्यों।
नहीं
सब लोग जश्न मनाते हैं।
नहीं सेटिस्फैक्शन नहीं, वो एक प्राइड वाली फीलिंग कि यार ये ये अच्छा काम हुआ है।
हाँ हाँ, प्राइड वाली फीलिंग होती है जब मैं सीनियर टीम में डेब्यू किया था और जब ग्राउंड के अंदर खड़ा था और नेशनल एंथम बज रहा था तो सुना करता था, लेकिन जब मैं अंदर खड़ा हो गया, आज भी कभी नेशनल एंथम बजता तो गूज़बम्प्स मेरे खड़े हो जाते तुरंत में ही।
हाँ बिल्कुल
तो वो जो फीलिंग थी ना वो कभी भूल नहीं सकता मैं, कि वो अलग ही एक, जो बोलते हैं ना स्कूल में खड़े होकर लोग नेशनल एंथम सुनते हैं और बस ऐसे ही, लेकिन जब आप कंट्री को रिप्रेजेंट कर रहे हो और आपको पता है कि उस टाइम एक सौ बीस करोड़, एक सौ तीस करोड़, अभी तो एक सौ पैंतीस करोड़, तो उस टाइम जो पॉपुलेशन होता है वो आपके ऊपर नजर रहती है कि आप क्या परफॉर्म कर रहे हैं।
हाँ जी
आप उनमें से इतने लोगों में से आप सिर्फ वो आप अट्ठारह लोग गए हुए हो और उसमें से आप एक हो, तो एक वो जो रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है ना कंधे के ऊपर <laughs> वो अलग अलग ही फीलिंग आती है कि यार एक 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 सेकेंड मिनट, एक एक सेकेंड बहुत वैल्यू रखता है उसमें।
जी
और वो नेशनल एंथम उसके बाद जो है ना, सही बोलते हैं, बॉडी में करंट आती है अलग से कि पब्लिक बाहर बैठती है और वो जोश आता है।
एक जोश आता है कि
और अभी तो इंडिया में इतना टूर्नामेंट्स होने लगे, पहले इतना इंडिया में हमारे टाइम इतना इंडिया में टूर्नामेंट्स नहीं होते थे, सब हम बाहर ही जाते थे। तो एक फॉरेन में भी जाके जो इंडियंस का सपोर्ट मिलता था, मतलब कि अलग ही मजा आता था वो बहुत, कि अरे यार हम इंडिया को रिप्रेजेंट करने आए हैं, मजा आ रहा है बहुत, खेलने में मजा आ रहा है, जीत रहे तो और मजा आ रहा है, हार रहे तो क्यों हार रहे हैं, कितनी प्रॉब्लम्स है, बहुत सारी चीजें हैं। और ऊपर से जब भी मैं जब खेल रहा था इंडिया टीम में, तो उस time mister Dronacharya awardee doctor Harendra Singh, जो आज यू एस मेंस हॉकी टीम के कोच है, वो भी बिहार के ही हैं।
हाँ जी।
तो उनके साथ मेरा कुछ ज्यादा ही ताल्लुक रहा, क्योंकि जब जब मैं खेला हूँ तो वो ही कोच रहे हैं ज्यादा टाइम।
अच्छा।
हाँ, बट उनकी एक खासियत काफी है कि कभी वो फीलिंग नहीं आने देंगे कि हम एक जगह के हैं, कभी नहीं। आप एक प्लेयर हो, मैं एक कोच हूँ। ये चीज मेरे को बहुत अच्छी लगती थी और आज भी ये अच्छी लगती है। तो वो एक अलग ही मजा है, उस चीज के लिए आज मैं उनकी बहुत ज्यादा इज्जत करता हूँ मैं।
इंडिया को कैप्टन करना कैसा था?
हाँ, जो साउथ एशियन गेम्स था वहाँ बांग्लादेश में, उसके लिए मैं गया था, तो वहाँ पे कैप्टनसी किया था। तो उसमें एक अ, बोलते हैं ना, रिस्पॉन्सिबिलिटी और ज्यादा बढ़ जाती है।
जी।
और वो भी आप फर्स्ट मैच पाकिस्तान को फेस कर रहे हैं सीधा, तो एक अलग ही है।
<laughs> वही।
और फर्स्ट मैच हम खेले थे तो फाइव जीरो से जीते थे पाकिस्तान से, और हम फाइनल लूज भी किए थे क्योंकि लड़ाई वड़ाई हो गई थी मैच में, और इंडिया पाकिस्तान में मैच में लड़ाई ना हो ऐसा हो नहीं सकता है।
जी।
तो उस मैच में, हाँ, उस मैच में मेरे को कार्ड भी हुआ था क्योंकि लड़ाई किया था मैं ही आगे बढ़कर, एक लड़का तो जूनियर, उसको कुछ हुआ तो मैं ही आगे बढ़ा था, तो मुझे येलो कार्ड दे दिया गया था।
किसी भी स्पोर्ट में।
तो फिर मैच पेनाल्टी स्ट्रोक में गया, फिर उसमें हम लूज कर गए थे। तो पार्ट ऑफ गेम है, जो टीम जीतती है उसको क्रेडिट देना भी चाहिए, चाहे वो कोई भी हो।
जी।
मैं यही मान के चलता हूँ हमेशा, जो अच्छा करेगा उसे।
ग्राउंड के बाहर तो फिर खत्म, मैच के अंदर जो है।
ग्राउंड के बाहर खत्म हो जाता है, डिनर सब साथ में करते हैं।
<laughs> वही।
<laughs> ऐसा ही होता है, ग्राउंड के अंदर किसी का कोई सगा नहीं होता है। तो ये सब चीजें हैं जो आप, आप आपने इतने टाइम के बाद याद दिलाया। अभी मैं तो काफी साल हो चुके हैं इस चीजों को। फिर सेकंड साउथ एशियन गेम्स के उसमें वाइस कैप्टन भी था मैं।
जी।
तो ये सब चीजें थी, तो काफी मजा आता है सब सुन करके, याद करके। वरना मैं तो अब सिर्फ एकेडमी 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 ही सारा दिन मेरा चलता रहता है। वो सब मैं बिल्कुल भूल चुका हूँ मैं अभी कि मैंने क्या किया था। मैं हमेशा इस चीज पे बिलीव करता हूँ कि मैं क्या करने वाला हूँ, उस पर बहुत ज्यादा बिलीव करता हूँ मैं कि मैंने जो करना तो कर डाला, <laughs> वो तो गया, अभी क्या कर लूंगा।
हाँ। नहीं, जो जो किया था उसके बारे में भी कभी कभी बात करना जरूरी रहता है, ताकि जो सुन रहे हैं उनको भी और आगे इंस्पिरेशन मिले कि यार ये मैं भी कोशिश कर सकता हूँ।
प्रेरणा
बट इस चीज में थोड़ा सा मैं अलग हूँ कि मैं ये सोच के चलता हूँ वो लोग मेरे बारे में जानते हैं, तो मुझे हमेशा बताने की जरूरत नहीं पड़ती उस चीज के लिए। ठीक है, आप एक है ना कि हाँ he is international India player है, ये मेरे लिए काफी है।
ये भी ठीक है।
बट मैं हमेशा ये सोच के चलता हूँ मैं आगे what next.
<laughs>
मैं इस चीज से बहुत ज्यादा बिलीव करता हूँ, what next. मैं हमेशा अपने अकेडमी के बच्चों को ही बताता हूँ, आज तो आप प्रैक्टिस कर लिए, आज तो आपने खाना खा लिया, बट what next, अगला कदम क्या है आपका, आप कल क्या करने वाले हो, उसके बारे में सोचो।
हम्म।
ठीक है, बहुत सारे बच्चे हैं अभी यंग हैं, लड़कियां हैं, हमारी एकेडमी में जो बच्चियां कुछ हैं वो काफ़ी स्ट्रांग है, वो अंदर से, वो तो लड़कों भी कुछ नहीं समझती हैं वो लोग। तो उनको देख करके ना मेरे को बड़ी खुशी होती है कि यार प्लेयर हो तो ऐसा है। काफ़ी लोग भी तारीफ करते हैं उन बच्चों की, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। और हमारे एकेडमी से जो आधे बच्चे जो है, किसी के फादर मदर नहीं है, किसी के फादर नहीं है, किसी के मदर नहीं है, तो बहुत अच्छा लगता है कि वो लोग कम से कम मेहनत तो कर रहे हैं। इसलिए मैं फेडरेशन से, एसोसिएशन से हम लोग क्यों रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि यार लाइफ सबकी होती है, प्लेयर प्लेयर ही होता है, वो किसी पॉलिटिक्स में नहीं आता है।
जी
और जब हम लोग हैं तो हमारे हमें बताओ, गाइड करो, हमें बताओ क्या करना है, हम रेडी है।
बात करो पहले प्लीज, अगेन बात करो बैठ के।
हाँ जी, हम करने को रेडी हैं, आप बताओ तो सही क्या करना है हमें। बट प्लीज, मैं तो प्लीज ही बोल सकता हूँ, मैं एक प्लेयर, मैं खुद एक प्लेयर हूँ मैं, और आज भी खेल ही रहा हूँ, मैं प्लेयर हूँ, प्लीज आप बताइए क्या कर सकते हैं हम।
नहीं बिल्कुल बिल्कुल
अगर वही नहीं होगा, आप भी बोल रहे ना बात करो, वही नहीं हो रहा तो फिर हम आगे क्या करें। नहीं फोन पे नहीं, टेलीफोन एक आइए, कुछ मत कीजिए, मेल ही कर दीजिए, रिप्लाई कर दीजिए। हम और क्या मांग रहे हैं आपसे, पैसा तो मांग नहीं रहे हम। हम ठीक है, हॉकी से मिला है, हॉकी को दे रहे हैं। <laughs> सब अपने अपने घर में मस्त है।
बिल्कुल बिल्कुल। <laughs> एक लास्ट क्वेश्चन अगेन, थोड़ा सा लाइटर नोट अगर देखें तो, आप दोनों के आइडल्स कौन रहे हॉकी में या किसी और स्पोर्ट से रिलेटेड या अगेन जनरल लाइफ में? क्योंकि बहुत कम लोगों से मैं मिल पाता हूँ जो इतना स्ट्रॉन्ग, पहले भी मैंने ये बोला, इतना स्ट्रॉन्ग कोर वैल्यू लेके चलते हैं पूरा जिंदगी भर। शुरू कई लोग एक सिस्टम के साथ करते हैं, पर पूरी जिंदगी भर एक स्ट्रॉन्ग कोर वैल्यू, एक बिलीफ अच्छा लेके चलना। तो आइडल्स किस तरह के रहे आपके जब आप बड़े हो रहे थे?
मैं देखिए पहले मैं ही आंसर दे देता हूँ। मेरे एज अ आइडल देखे स्पोर्ट्स लाइन में देखा जाए तो मैं पहले भी इंटरव्यूज वगैरह में हमेशा बोलता हूँ कि मैं धनराज सर को देख के बड़ा हुआ, ठीक है। उनको बताया भी था कि मैं वह कैसी भीड़ में घुस करके उनसे ऑटोग्राफ लिया था एक छोटे से पेज पे, बट मुझे पता नहीं था कि आज मैं उनसे इतना अच्छा रिलेशन हो जाएगा मेरा। तो मैं उनको thanks बोलता हूँ इस चीज़ के लिए। और जहाँ तक अगर मेरे लाइफ की जर्नी का बताया तो मैं अपने फादर को मानता हूँ इस चीज़ के लिए, जो स्ट्रगल करके मेरे फादर मदर, बट मेरे फादर का मैं इसलिए बोलता हूँ कि जो स्ट्रगल करके हम लोगों को आज यहाँ तक सेटल किए हैं, वो हमारे पास बहुत प्रॉब्लम्स थी, बहुत सारी चीज़ों की, ठीक है, बहुत नहीं बताते हर चीज़ों को, बस इतना बता सकते हैं हम दोनों भाई के पास एक शू था, बस, बाकी आप समझ सकते हैं।
जी जी
तो हम स्ट्रगल देखे हैं लाइफ में बहुत चीज़ें, आज ठीक है, आज भी कुछ भी कर सकते हैं हम, मतलब कि एनीथिंग टू do, ठीक है, उतना उन्होंने ऐसा कर दिया, हमें ऊपर वाले की दुआ है और अपने माता पिता का काम ऐसे किया हमारे ऊपर। अपने फादर को और धनराज भाई को मैं बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करता हूँ इस चीज़ के लिए, एज अ प्लेयर धनराज भाई, और एज अ लाइफ में देखा जाए तो मेरे फादर, जो उन्होंने किया है हमारे लिए। ठीक है, हर पेरेंट्स करते हैं, लेकिन जो स्ट्रगल करके हमें करवाया है कि हमें छोड़ने नहीं दिया उस चीज़ से कि चलो इतनी हर चीज़ आप देखते हैं, hockey कोई गरीबों का खेल बोलते हैं ना, गरीबों गरीबों का खेल नहीं हो सकता, बहुत महंगा है hockey खेलना।
जी एग्जैक्टली जी
एक प्लेयर को कम से कम अगर minimum cost three to four thousand लगता है एक प्लेयर को खेलने के लिए।
जी
तो उस टाइम भी वो हमें कैसे सर्वाइव कराए हमें नहीं पता, वो कोई बताते भी नहीं थे, बट ठीक है जो था वो था। बट इसलिए मैं बोलता हूँ कि जो मैंने किया सो किया, लेकिन अब मैं क्या करने वाला हूँ उस पर बहुत ज़्यादा सोचता हूँ। ओवर टू you दीदी।
हाँ जी
um, मेरा एक बार इंटरव्यू हुआ था बहुत पहले, उस वक्त मैं uh, छोटी थी, नया नया खेलना शुरू की थी, नया नहीं मतलब चार पाँच साल हो गया होगा। तो पहला इंटरव्यू में मैं मेरे से पूछा गया था कि कौन तुम्हारा आइडल प्लेयर है, फेवरेट प्लेयर है, आइडल प्लेयर है। तो मैंने उस वक्त धनराज सर का ही नाम लिया था,
ओके
इसलिए नहीं कि मैं आ, बहुत ज़्यादा उनको जानती थी, उनका बहुत गेम देखा था, ऐसा नहीं है, इसलिए कि मुझे लगता था कि एक वही इंसान है जो इंडिया में जिसका नाम है hockey में,
जी
ठीक है, उस वक्त सिर्फ धनराज पिल्ले का नाम होता था hockey में। तो मेरा यही हमेशा उस वक्त का ये सोच था कि जो आदमी का जहाँ पे hockey में किसी का नाम नहीं है, वहां पे एक आदमी का इतना नाम है, तो वो देश के लिए कितना कर रहा होगा मेहनत, देश के लिए कितना मेहनत कर रहा होगा।
बिल्कुल।
इसलिए मैंने हमेशा, और ये मैं अभी धनराज सर से कुछ मतलब अभी तो काफी अच्छा हमारा बात बात भी होता है, तो मैं उनको बोली थी कि मैं जब I think plus two या ऐसा कुछ होगी, उस प्लस टू में भी नहीं होगी, इससे भी छोटी होंगी मैं, तब मैंने आपका नाम लिया था इस कारण से। बट I still believe कि you still are my favourite player and favourite personality. और same with me, papa mummy, वो आइडियल uh, बोल लीजिए या उनके उनका जो बातें थी, जो जिस तरह से वो हम लोग को हमारा अपब्रिंगिंग उन्होंने किया, हम तीनों ही भाई बहन का, वो काश मैं वैसा बनूं। मैं सीरियसली मैं चाहती हूँ कि मैं वैसा बनूं और मैं मैं अपने बच्चों को वैसा वैल्यूज दे पाऊँ, वैसा संस्कार दे पाऊँ। बस इतना ही है मुझे, और कुछ नहीं। I just being bit emotional, so sorry about.
नहीं, मैं नहीं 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 मैं मैं बहुत मैं समझ रहा हूँ, ये ये वाले इमोशंस आ जाते हैं। एंड I think ये काफ़ी पॉजिटिव नोट है uh, इस इस कॉन्वर्जेशन को एंड करने के लिए। I think Ajitesh जी को जाना भी है, काफ़ी एक इम्पोर्टेंट दिन है आज।
जी। <laughs>
But again big big thank you, आप लोग दोनों ने टाइम निकाला, अपना जर्नी की बात की, अकेडमी के बारे में बात की। एंड uh, मैं वंस अगेन सबके सबसे यही रिक्वेस्ट करता हूँ कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा हम इस आवाज़ को उन लोगों तक पहुंचा पाएं जो कुछ एक्चुअल हेल्प कर दें, अपनी तरफ से कोशिश पूरी करते हैं।
Ji, thank you so much for your time.
Thank you, thank you very much. आपने अपना time.
<laughs>
नहीं नहीं, that's my pleasure, absolutely.